सी आवाज़ मेरी क्लियर है राइट आप लोगों को?
बिल्कुल क्लियर है सर, बिल्कुल क्लियर।
चलिए ठीक है, एक सेकंड मुझे ईयरफोन भी लगा लेने दीजिए ताकि आवाज़ आप लोगों की इको ना करे। बाकी लोग कहाँ रह गए? बाकी लोग ज्वाइन करते हैं। चलिए एक काम करते हैं, मैं उन लोगों को वैसे रिकॉर्डिंग प्रोवाइड कर दूंगा, बाकी लोग ज्वाइन करें ना करें। मैंने टाइमिंग दी थी नौ पंद्रह की, कोई बात नहीं। हाँ, जब तक वो लोग ज्वाइन करते हैं तो ठीक है। अच्छा सुनिए आप लोग, आ, मेरी ऑलरेडी एक बैच चल रही है, ठीक है, उसमें तीन क्लासेस, तीन या आई गेस चार क्लासेस हो चुकी हैं। तो आ, मैं एक काम करूँगा, केशव झा जी, चलिए बाकी लोग ज्वाइन करते हैं, जब करते हैं देखा जाएगा। अभी फ़िलहाल मैं एक छोटी सी अनाउंसमेंट कर देता हूँ, ठीक है, कि एक ऑलरेडी मेरी बैच चल रही है, ठीक है, और उसमें अभी तक तीन क्लासेस हुए हैं, ठीक, तीन ही क्लासेस हुए, आई गेस तीन या चार क्लासेस हुए हैं उस बैच में, ठीक है, और उसकी क्लासेस अल्टरनेट डेज चलती हैं। तो मैं एक काम करूँगा, आप लोगों की वो चारों क्लासेस कवर कर दूंगा और उसके बाद से आप लोगों को उसी वाली बैच के साथ ऐड कर दूंगा, ठीक है। उसमें चार, चार या तीन क्लासेस हुई हैं, आप लोगों की चार क्लासेस कंप्लीट करके जैसे भी फिर उस बैच के साथ मैं ऐड कर दूंगा, मर्ज कर दूंगा।
वो उसमें Live Trading वाली तो नहीं हुई सर क्लास अभी तक?
नहीं, Live Trading अभी तक नहीं हुआ। अभी लाइव, लाइव Trading तो ऑब्वियसली पूरा आप लोगों को पढ़ाने के बाद शुरू होगी, राइट?
औ ओके और वो बैच कितने बजे होता है?
हाँ, वो उसका भी टाइम यही रहता है, बट अल्टरनेट डेज रहता है, ठीक है।
ओके।
हाँ, नौ से साढ़े दस बजे तक, नौ से दस, साढ़े दस ऐसे उसकी टाइमिंग्स रहती है, ठीक है।
रात को?
और हाँ, रात को, दिन में कोई खाली नहीं रहता, मतलब दिन में मोस्टली सब लोगों के जॉब्स एक्सेट्रा स्टफ वगैरह रहते हैं, तो दिन में नहीं किया जा सकता है। रात को सबसे ज़्यादा मैंने एक सो बोला था कि अगर सुबह आप लोगों को सात बजे क्लास चाहिए तो भी एक कर देता हूँ, बट कोई तैयार नहीं हुआ, तो ठीक है, कोई बात नहीं।
ओके।
हाँ, तो चलिए आप लोग ज़रा बताएंगे, आप लोग मतलब कुछ अपना इंट्रोडक्शन वगैरह देंगे, कहाँ पे हैं आप लोग अपनी अपनी ट्रेडिंग में, कहाँ पे स्टार्ट है, मतलब कहाँ स्टार्टिंग से हैं आप लोग, ये किस लेवल पे हैं अभी?
ओके सर। हाँ जी सर अ, मेरा नाम वंश है एंड अ, मैं सर अ, बिगिनिंग बिगिनर तो नहीं हूँ, बिगिनर से थोड़ा ऊपर हूँ।
जी बोलिए। वंशी, ओके
और मैंने अ, मतलब 1 ईयर हो गया मुझे करते हुए।
ठीक है,
तो काफ़ी बार ऐसा होता है कि मैं ऐसा हूँ कि अ, वो नहीं होता बूम एंड बस्ट कभी थोड़ा ऊपर, कभी नीचे, फिर एकदम से नीचे बिल्कुल, फिर ऊपर, ऐसे होता है मेरा।
ठीक है, आप बूम एंड बस्ट साइकिल में घूम रहे हैं।
तो हाँ जी, कंसिस्टेंसी नहीं आ पा रही। मैं अ, ट्रेडिंग साइकोलॉजी के बारे में काफ़ी पढ़ता हूँ, ये अ, फाइट एंड फ्लाइट जो हमारे ब्रेन में होता है, मैमेलियन ब्रेन ये सब के मैं सब पढ़ता रहता हूँ। ब्रीथिंग टेक्निक्स वगैरह भी देखता हूँ, बट सर एंड में आके पता नहीं क्या होता है ऐसा कि सब वहीं पे दिमाग बंद हो जाता है मेरा बस।
सारी चीज़ें सही चलती हैं, जहाँ आपका max loss per day hit होता है, जहाँ ज़रूरत से थोड़े ज़्यादा बड़े लॉसेज होते हैं, सब चीज़ें गड़बड़ हो जाती है, कुछ समझ में नहीं आता है, मार्केट बंद होने के बाद से समझ में आता है कि हुआ क्या, राइट?
जी, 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 जी। मेरे साथ ओवर ट्रेडिंग का बहुत इश्यू होता है।
ओवर ट्रेडिंग का बहुत इशू होता है। चलिए आप अकेले नहीं हैं, बहुत लोगों को ओवर ट्रेडिंग का इशू होता है, ठीक है।
हाँ जी, और सेल्फ डाउट बहुत आता है कि मेरी स्ट्रैटेजी सही है या नहीं है, गलत कर रहा हूँ, वो गलत कर रहा हूँ, ये सब।
आ, सही। देखिए सेल्फ डाउट मुझे जितना लग रहा है, हाँ सेल्फ डाउट आपको हमेशा नहीं आता होगा, आपको सबसे ज़्यादा तब आता होगा जब जो है आपका बहुत बड़ा लॉस, ज़रूरत से ज़्यादा बड़ा लॉस हो जाता होगा ट्रेडिंग में, ठीक है।
तो मैंने सब हाँ जी। हुँ। जी, जी, जी। जी।
बाकी टाइम आप
या फिर 2-3 लॉस 3 लॉस साथ में हो गए स अ, या लूज़िंग स्ट्रीक ऐसे सब में होता है।
सॉरी मेरी तबीयत थोड़ी सी ख़राब है, हाँ बाकी आ, मेरी तबीयत थोड़ी सी ख़राब है, ठीक है, तो थोड़ा सा खांसी वगैरह के लिए माफ़ कीजिएगा।
ओके।
हाँ बाकी आप लोग अपना इंट्रोडक्शन देंगे, केशव जी और ये जेड जेड कौन है ये बता सकते हैं आप अपना नाम? आ, केशव झा जी, मतलब आप अपने बारे में कुछ बताइए, क्या हैं आप अपनी ट्रेडिंग के लेवल पे कहाँ पे हैं, आप स्टार्ट कर रहे हैं अभी या फिर कुछ आप थोड़े से ज़्यादा आगे हैं, थोड़े से एडवांस लेवल पे हैं, कहाँ पे हैं आप? हेलो, मेरी आवाज़ आ रही है ना सबको?
जी सर, आ रही है आ रही है।
चलिए बाकी जेड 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 ये आप अपना नाम बता दीजिए प्लीज़ अनम्यूट करके।
हेलो सर।
हेलो जी बताइए।
सर मेरा नाम केशव है।
जी बोलिए।
सर मैं लगभग छः महीने से ट्रेडिंग कर रहा हूँ और मैंने एक बंदे का कोर्स भी ज्वाइन किया था इससे पहले।
जी। अच्छा।
हाँ सर, तो उन्होंने कोर्स में बता दिया ये सपोर्ट होता है, रेजिस्टेंस होता है, ये एम पैटर्न, ये डब्ल्यू पैटर्न, बट सर मुझे उसका लॉजिक नहीं समझ आ रहा है अभी भी।
ठीक है। ठीक है।
हाँ और सर जैसे मैं मेरे को एक्सपायरी डे जो होता है उस दिन ज़्यादा लॉस हो जाता है। मतलब मैं अगर पूरे हफ्ते कुछ प्रॉफिट में होता है, अभी सर मैं एक लॉट से ही बैंक निफ्टी में ट्रेड करता हूँ, निफ्टी मेरे को सूटेबल नहीं लगता है, इसलिए मैं बैंक निफ्टी में ट्रेड करता हूँ।
ठीक है।
तो सर जैसे पूरे हफ्ते अच्छा ट्रेड चलता है और लास्ट में एक्सपायरी वाले डे पे ही बार बार मतलब लॉस हो जा रहा है। मैंने चार पाँच हफ्ते से ट्रेडिंग किया तो उसमें मैंने देख रहा हूँ ऐसे, मतलब नोट किया है मैंने कि एक्सपायरी डे पे ही बार बार लॉस हो रहा है।
ठीक है। आपको पता है मैं एक्सपायरी पे ही आपका सबसे बड़ा लॉस क्यों होता है? क्योंकि एक्सपायरी पे, क्योंकि एक्सपायरी पे ना आपके ऑप्शंस के प्रीमियम सबसे ज़्यादा तेज़ी से गिरते हैं, ठीक है।
नहीं सर, लॉजिक ही नहीं पता चल रहा है।
आप ऑप्शंस ट्रेडिंग करते हैं राइट, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो? हाँ ऑप्शन ही ट्रेडिंग, अगर एक्सपायरी की बात कर रहे हो तो ऑप्शन ही करते होंगे,
हाँ सर, मैं ऑप्शन टाइम डीके होता है सर, थीटे के वजह से होता है डीके, बट सर और भी दूसरे दिन तो थीटा डीके होता है, लेकिन और उस दिन ज्यादा लॉस हो जाता है।
ठीक है। एक्सपायरी के दिन थीटा डी के सबसे ज़्यादा रहता है। अब मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ, ठीक है, आपकी प्रॉब्लम का एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ। आप यहाँ पे मार्केट है, ठीक है, मार्केट यहाँ से यहाँ तक गया, ठीक। आपने क्या किया, नॉर्मल डेज पे आप क्या करते थे, आप यहाँ कोई ऑप्शन लेके बैठ जाते थे, यहाँ तक जाते जाते आपको कुछ प्रॉफिट हो जाता था, आप थोड़े प्रॉफिट बुक करके निकल जाते थे, ठीक है। लेकिन एक्सपायरी के दिन पे मार्केट यहाँ से यहाँ तक तो गया, लेकिन अगर यहाँ से इतना भी रिट्रेस करेगा ना तो आपके जो भी प्रॉफिट्स हो रहे रहेंगे वो आपको अच्छे नहीं लगेंगे, क्योंकि मार्केट इतना दूर भले आपका ट्रैवल कर लिया लेकिन आपके प्रॉफिट्स पीएनएल स्क्रीन पे ना के बराबर हो गए, क्योंकि मैंने कहा टाइम डीके सबसे ज़्यादा होता है, ठीक।
हाँ जी।
तो इस टाइम डीके वाले, इस टाइम डीके से कैसे बचना है ये मैं आपको आगे की क्लासेस में बिल्कुल बताऊंगा, ठीक है।
हाँ जी सर।
प्लस जो आपने कहा कि सब, हाँ हाँ।
और सर एक
प्लस जो आपने कहा कि सपोर्ट रेजिस्टेंस फिर आपका एम पैटर्न डब्ल्यू पैटर्न ये सारे पैटर्न बनते क्यों हैं? क्या इसके पीछे का लॉजिक होता है? ये सारा मैं लॉजिक के साथ पढ़ाऊँगा, ठीक है? आपको यहाँ पे बिल्कुल नहीं सोचना पड़ेगा कि यार ये चीज़ तो बता दिया बट इसके पीछे का लॉजिक क्या है। मैं सारी चीज़ एक एक चीज़ आपका लॉजिक के साथ क्लियर करूँगा, ठीक?
हाँ जी सर, हाँ जी।
चलिए, बाकी यहाँ पे जेड जेड जी आप अपना नाम बता दीजिए प्लीज़। कौन है आप मतलब नाम बता दीजिए प्लीज़ अनम्यूट करके, मतलब मुझे पता रहना चाहिए ना कौन है आखिर आप। अमितेश जी का तो नाम समझ में आ रहा है जेड जेड जी। एक सेकेंड ऑडियो प्रॉब्लम है, चलिए ठीक है कोई बात नहीं। अमितेश जी तब तक आप बताइए, आप बेसिक पे हैं एकदम कि थोड़ा सा बेसिक से ऊपर है? देखिए मुझे अपने स्टूडेंट्स के बारे में पता रहेगा तभी तो मैं लाइक उन्हें हर स्टूडेंट को एक पर्टिकुलर एंगल से ले सकता हूँ। हाँ पर्टिकुलर एंगल से मैं समझा सकता हूँ। मैं केशव झा जी को फ़िलहाल आज की सिर्फ मतलब बहुत छोटा सा इंट्रोडक्शन हम ले रहे हैं, ठीक है, उसके बाद से हम क्लास शुरू करते हैं, ठीक है। चलिए अमितेश जी, जेड जी जब आपका माइक सही हो जाएगा तो प्लीज़ आप अपने आप को अनम्यूट करके बोल दीजिएगा। बाकी लोग आते हैं ठीक है कोई बात नहीं, वरना इस क्लास की रिकॉर्डिंग, अच्छा इस क्लास की रिकॉर्डिंग मैं प्रोवाइड कर दूंगा। रिकॉर्डिंग मैंने ऑन कर दी है, ठीक है, हाँ रिकॉर्डिंग ऑन है, ठीक। चलिए तो आप लोगों को बेसिक्स पता है, कुछ लोगों को थोड़ा बेसिक्स से ऊपर हूँ, छः महीने हो गए हैं, ठीक है। केशव जी बेसिक्स से है, जेड जेड जी अभी बता नहीं रहा है, बाकी लोग अभी तक आए नहीं हैं, ठीक है। चलिए देखिए आप लोग सब अलग अलग लेवल पे हैं, तो मेरा काम ये है सबको एक बेसिक से लेके चलना, ठीक है, सबको एक बेसिक से लेके चलना, उसके बाद से मैं एडवांस के लेवल पे लेके जाऊंगा। अभी मैं आपको कोर्स का आपका स्केड्यूल डिस्कस कर दे रहा हूँ कि तीन दिन हमारी बेसिक्स की क्लास रहेगी, ठीक है। बेसिक्स में ऐसा नहीं है कि आप अगर पहले से सीख के आए हैं तो आपको कुछ नया सीखने को नहीं मिलेगा, आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी, ठीक है। लेकिन हो सकता है स्टार्टिंग के एक से दो दिन या तीन दिन आपको ऐसा लग सकता है कि चीज़ें आपने पढ़ी हुई हैं, आपको पहले से आता है, इसलिए आपको मे भी थोड़ी सी बोरिंग लगने लगे, ठीक, घबराइएगा मत, ठीक है। पहले तीन दिन हमारी बेसिक्स की क्लास रहेंगी, फिर उसके बाद हमारी इंडिकेटर्स की क्लास होंगी, फिर उसके बाद हमारी प्राइस एक्शन की क्लास होंगी, और हमारा जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है साइकोलॉजी की क्लास। साइकोलॉजी की क्लास I guess नहीं कुछ तो हमारी चार से पाँच दिन मिनिमम चलने वाली है, ठीक है। चार से पाँच से छः दिन हमारी सिर्फ और सिर्फ साइकोलॉजी क्लास रही, क्योंकि मुझे जितना लगता है यहाँ पे सबसे ज़्यादा दिक्कत किसी को भी अगर होगी तो उसकी साइकोलॉजी में होगी, ठीक है, राइट। अगर हाँ हाँ, और आप लोग प्लीज़ अपने हैंड रेस कर दीजिए जब भी मैं कुछ पूछूं, आप लोग को वो चीज़ सही लगे तो हैंड रेस कर दिया कीजिए, ठीक है, ताकि मुझे भी लगता रहे कि आप ध्यान दे रहे हैं क्लास में, आप इंटरेक्ट कर रहे हैं, ठीक है।
Yes sir, yes sir.
बाकी कुछ नहीं, बाहर बार अनम्यूट करने के बोलने की ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ अगर अपने हैंड रेस कर देंगे तो मुझे उतने समझ में आ जाएगा, ठीक। चलिए तो उसके बाद से अच्छा आप लोग चलिए बेसिक से ही स्टार्ट करते हैं। हाँ मैं स्क्रीन को थोड़ा सा दाएं बाएं लेके जाता हूँ। मेरी तबीयत थोड़ी दो तीन दिन से ख़राब चल रही थी, इसलिए पिछली वाली बैच से कुछ क्लासेस छूट गई, इसी वजह से वो लगभग आप ही लोगों के लेवल पे आ गए, मतलब दो तीन क्लास आ गए हैं। तो मैं कुछ दिन बाद क्या करूँगा, दोनों ग्रुप को मर्ज कर दूंगा, ठीक है। लाइए <coughs> चलिए देखिए एकदम बेसिक से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। सबसे पहले तो Stock market में हम क्यों आते हैं, Stock market होता क्या है, कैसे काम क्या करता है, ठीक। आपको पता है जब भी आपने Stock market का नाम सुना होगा आपने ये सोचा होगा कि कुछ कंपनीज हैं जो कि मार्केट में ट्रेड होती हैं, ठीक है, इस पे हम इसके कुछ शेयर्स बाई करते हैं, इसके कुछ शेयर सेल करते हैं, ठीक है, इतना चीज़ आपको पता होगा। अब ये कंपनीज, ये स्टॉक्स जो है मार्केट में आते कैसे हैं? से फॉर एग्जांपल अगर आपका है मान लीजिए यहाँ पे एमआरएफ की कोई कंपनी हो गई, या फिर आपका मान लीजिए रिलायंस एक कंपनी है, ठीक है, तो रिलायंस आखिर Stock market में आई कैसे, कैसे ये ट्रेड करना शुरू की, इसके पीछे का सबसे सिंपल रूल है कि आपका जो है एक आईपीओ लॉन्च करती है। जैसे मान लीजिए कोई भी एक कंपनी है, ठीक है, रिलायंस एक कंपनी है, उसको मन हुआ कि उसे मार्केट से पैसा उठाना है, मतलब कि उसे लोग, उसे अपने शेयर होल्डर्स से पैसा उठाना है, उसे अपने मार्केट से पैसा उठाना है, ठीक है, तो वो क्या करेगी, अपना एक छोटा सा आईपीओ लॉन्च करेगी, ठीक। आईपीओ लॉन्च करने का मतलब ये होता है कि किसी भी कंपनी का कुछ एक परसेंटेज, जैसे रिलायंस का 10% या 20% या 30% डाइल्यूट होता है, ठीक है, डाइल्यूट होता है, इसे डाइल्यूशन कहते हैं, ठीक, और इसके शेयर्स मार्केट में लिस्ट होते हैं, ठीक है। इसके शेयर्स लिस्ट करने का प्रोसीजर क्या है मुझे बताने की ज़रूरत है, आपको ये पता होगा कि सेबी जो है, ये सेबी में एक एप्लीकेशन जमा करती है, सेबी आके इंस्पेक्ट करती है कि कंपनी की वैल्यूएशन क्या है, कंपनी की बैलेंस शीट क्या है, कंपनी का क्या क्या है, ठीक है, उसके हिसाब से फिर इस कंपनी का आईपीओ आता है, ठीक है। आईपीओ आता है, आईपीओ सब्सक्राइब किया जाता है, ठीक है, सब्सक्राइब किया जाता है, इसे एफआईआईज, डीआईआईज और institutional daily retail investor subscribe करते हैं, ठीक। इतना तो आप लोगों को पता होगा, आईपीओ में आज तक आप लोगों ने अप्लाई किया होगा, राइट, फ्यूचर में, पास्ट में कभी भी, ठीक है। तो इसी तरीके से कोई भी शेयर जो है Stock market में लिस्ट होते हैं, ठीक। अब आईपीओ की एक बहुत बड़ा मिथ ये है कि लोगों को लगता है कि अगर आईपीओ आ गया मतलब कंपनी 100% पब्लिक हो गई, मतलब कंपनी के पूरे शेयर Stock market में लिस्ट हो गए। जी नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ठीक है। कोई भी कंपनी जब अपना आईपीओ लेके आती है तो एक मिनिमम परसेंटेज 30 से 40% का लेके आती है, बाकी 60% वो अपने पास रख लेती है, ठीक है, 60% कंपनी की वो अपने पास रख लेती है। एक एग्जाम्पल देखिए मैं आपको समझाना चाहूँगा थोड़ा सा, ठीक है। से फॉर एग्जाम्पल एक कंपनी है जिसका वैल्यूएशन 1 लाख रुपए है, ठीक है, बहुत छोटा वैल्यू, मैं सिर्फ एक एग्जांपल के तौर पे आपको समझा रहा हूँ कि एक कंपनी है, इसका वैल्यूएशन 1 लाख रुपए है, ठीक। इस कंपनी ने सोचा कि चलो मैं अपना Stock market में इसकी लिस्टिंग करता हूँ, ठीक है। तो इसने क्या किया, अपने 40% को डाइल्यूट किया, 40% को डाइल्यूट किया, 40% के शेयर्स लाए, ठीक है। 1 लाख का 40% आपका हो जाएगा 40,000, ठीक है। फिर इस कंपनी ने डिसाइड किया कि इस चालीस, अगर ये 40,000 आया, 40,000 मैं कंपनी का 40% यानी कि 40,000 रुपये की कंपनी मैं डाइल्यूट कर रहा हूँ, तो इसके मैं 4,000 शेयर्स बनाऊंगा, ठीक है, 4,000 मैं शेयर्स बनाऊंगा, ठीक। तो इस हिसाब से पर शेयर का दाम कितना हुआ, मुझे लगता है आपको इतना बिल्कुल पता होगा, 10 रुपये एक शेयर का दाम हो गया, राइट। ठीक है, बस हैंड रेज कर दीजिए, अगर समझ में आते चला जा रहा हो तो हैंड रेज करते जाइए।
चलिए ठीक है, हाँ। तो आ, इसने कंपनी ने क्या किया, इसने आ, अपने हर शेयर का दाम दस रुपये रखा, ठीक है। इसने अपने कंपनी के चालीस परसेंट शेयर्स डाइल्यूट किए और टोटल इसके चार हज़ार शेयर्स हैं, जिसकी टोटल वैल्यूएशन है आपकी चालीस हज़ार रुपये, ठीक है। कंपनी का ओरिजिनल वैल्यूएशन था एक लाख रुपए। नंबर्स थोड़े कंफ्यूजिंग हो सकते हैं, कोई बात नहीं, थोड़ा सा ध्यान देने की कोशिश कीजिएगा, ठीक। हाँ, उसके बाद से होता ये है कि अब देखिए, ये जो दस रुपये का शेयर है, दस रुपये का एक शेयर रिलायंस का हो गया है, ठीक है। मेरा मन कर रहा है, मैं एक बड़ा आदमी हूँ, मुझे लग रहा है रिलायंस की कीमत मेरी नज़रों में ज़्यादा है, ठीक है। अब समझिए होगा क्या, आपके पास ये शेयर है दस रुपये का, मैं इसे खरीदने को तैयार हूँ ग्यारह रुपये पे, ठीक है, क्योंकि दस रुपये पे आपके पास है, लेकिन आप इसे मुझे दस रुपये में नहीं बेच रहे हैं, आप कह रहे हैं कि मैं ग्यारह रुपये में बेचूंगा। और क्योंकि मुझे लग रहा है कि रिलायंस कंपनी अच्छी है, इसका नाम अच्छा है, इसकी वैल्यूएशन अच्छी है, इसका फ्यूचर अच्छा है, मैं आपसे इसे ग्यारह रुपये में खरीद लूँगा, ठीक है। और जब ये कुछ बड़े ऑर्डर्स ग्यारह रुपये पे एग्जीक्यूट हो जाते हैं, मतलब मार्केट में अगर दस रुपये पे कोई सेल नहीं कर रहा है, अब ग्यारह रुपये पे सब कोई सेल कर रहा है और ग्यारह रुपये पे आपके बायर्स अवेलेबल भी हैं, तो अब यहाँ पे एक सिंगल शेयर का दाम क्या हो गया, ग्यारह रुपये। टोटल चालीस चार हज़ार शेयर्स का दाम क्या हो जाएगा ग्यारह रुपये के हिसाब से, फोर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। यानी कि फोर्टी परसेंट का वैल्यूएशन हो जाएगा फोर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़, ठीक है। इसी हिसाब से हंड्रेड परसेंट का जो वैल्यूएशन इनिशियली आपका एक लाख रुपए था, ठीक है, इनिशियली आपका जो एक लाख रुपए था, कंपनी की पूरी वैल्यूएशन चेंज होकर क्या हो गई, one point one lakh rupees है। मैं राइट? मतलब यहाँ तक आप सब लोगों को सारी चीज़ें क्लियर है। इसी तरह आईपीओ की वजह से Stock market में शेयर्स आते हैं और इसी वजह से उनके प्राइसेस चेंज होते हैं, क्योंकि कोई ना कोई किसी का पर्टिकुलर स्टॉक को मुझसे ज़्यादा प्राइस देके बाई करने को तैयार है, और जहाँ कोई मुझसे ज़्यादा बाई करने को तैयार है वहाँ उसकी वैल्यूएशन बढ़ जाती है। बात बात समझ में आई? ठीक है। इसी को कहते हैं सप्लाई और डिमांड, ठीक है। आप आप अगर दस रुपये में से मुझे सेल कर रहे थे, यानी कि आप इसको सप्लाई कर रहे हैं, और अगर इसकी डिमांड मार्केट में है, अगर मैं इसे दस रुपये पे खरीदना चाह रहा हूँ, ग्यारह रुपये पे खरीदना चाह रहा हूँ, तो ये इसकी डिमांड है, ठीक है। इसी को सप्लाई और डिमांड कहा जाता है, ठीक है। और इसी सप्लाई डिमांड के ऊपर नीचे होने से आपके शेयर्स के प्राइसेस बढ़ते हैं, घटते हैं, ठीक है। आप कोई ज़रा मुझे अगर सबको सारी चीज़ें समझ में आ गई है, ठीक है, कोई ज़रा मुझे सिर्फ इतना बताएगा कि सप्लाई के बढ़ने से शेयर प्राइस नीचे जाएगा या डिमांड के बढ़ने से शेयर प्राइस नीचे जाएगा? किस कंडीशन में शेयर प्राइस नीचे जाएगा, सप्लाई के बढ़ने पे या डिमांड के बढ़ने पे?
नीचे सप्लाई के बढ़ने पे जाएगा सर, ऊपर डिमांड के बढ़ने पे जाएगा।
सप्लाई के। बहुत अच्छी बात है, ठीक है। I guess इतना चीज़ आप लोगों को क्लियर हो गया, ठीक है। बाकी सब लोगों को क्लियर है, राइट? हैंड रेज कर लीजिए बस, ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। चलिए ये वैल्यूएशन क्लियर हो गई, ठीक है। अब तो शेयर्स की बात खत्म हो गई, आईपीओ की बात खत्म हो गई, ठीक है। अब जो मैंने आपको अभी भी मार्केट कैप समझाया था ना कि एक लाख रुपए का मार्केट कैपिटलाइजेशन है, एक लाख रुपए की इसकी वैल्यूएशन है, ठीक है। इसी वैल्यूएशन के हिसाब से ये डिसाइड होता है कि कोई कंपनी स्मॉल कैप है, मिड कैप है या लार्ज कैप है, ठीक है।
लार्ज कैप को कभी कभी ब्लू चिप स्टॉक्स भी कहा जाता है, ठीक है, अमेरिकन लैंग्वेज में ब्लू चिप स्टॉक भी कहा जाता है, ठीक। लार्ज कैप कंपनीज उनको कहा जाता है जिनका वैल्यूएशन तीस हज़ार करोड़ से ऊपर हो, तीस हज़ार करोड़ से ऊपर हो, इनको मोस्टली लार्ज कैप में कंसिडर किया जाता है, ठीक है। मतलब फाइव बिलियन डॉलर ऑलमोस्ट इस टाइम तो फाइव फोर बिलियन डॉलर से ऊपर हो, इस सारी कंपनीज को लार्ज कैप इंडिया में कहा जाता है। अमेरिका के मार्केट्स के लिए ये चीज़ें अलग है, इंडियन इंडियन मार्केट्स के लिए अलग है, ठीक। किसी कंपनी का वैल्यूएशन अगर तीस हज़ार से तीस हज़ार करोड़ से कम हो और दस हज़ार करोड़ के ऊपर हो तो इसको मिड कैप कहा जाता है, ठीक। और किसी कंपनी का वैल्यूएशन अगर दस हज़ार या पाँच हज़ार करोड़ से कम हो, ठीक है, तो इसे स्मॉल कैप कहा जाता है, ठीक। और इसके नीचे एक लेवल आता है पेनी स्टॉक्स, ठीक है। पेनी स्टॉक्स मतलब मोस्टली पहले उन लोगों को कहा जाता था जिनके शेयर प्राइसेस दस रुपये से कम है, लेकिन दस रुपये से कम होने के साथ साथ इसका एक और क्राइटेरिया रहता है कि इनकी वैल्यूएशन मार्केट कैपिटलाइजेशन एक हज़ार करोड़ से कम रहती है, इनको पेनी स्टॉक्स कहा जाता है, ठीक। Small cap, medium cap, large cap, penny stock, shares, IPO, ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई, ठीक है। <coughs> सॉरी। अब देखिए, अब हम जो है हमेशा बात करते हैं निफ्टी फिफ्टी की या बैंक निफ्टी की या फिन निफ्टी की, इन सब की बातें हम करते हैं, ठीक है। लेकिन इन सबको बेसिकली कहा कहा क्या जाता है, इन सबको इंडेक्स कहा जाता है, ठीक है, इंडिसीज कहा जाता है, ठीक। और आपके जो देश की पचास सबसे बड़ी कंपनीज हैं वो आपकी निफ्टी फिफ्टी में आती है, ठीक है। देश के जो बारह सबसे बड़े बैंक्स हैं वो आपके निफ्टी बैंक में आते हैं, ठीक। और इसी तरह आपका निफ्टी आईटी है, इसी तरह आपका निफ्टी फिनेंस है, इसी तरह आपका निफ्टी पीएसयू है, निफ्टी प्राइवेट बैंक है, निफ्टी इंफ्रा है, दुनिया भर की इंडस्ट्रीज है, ठीक है। ये सब इंडेक्स जो है, इंडेक्स जो है कुछ नहीं होते हैं बल्कि एक स्टॉक्स का कलेक्शन होते हैं, देश के सबसे कुछ पर्टिकुलर स्टॉक्स का कलेक्शन होते हैं जिनमें आप ट्रेड कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, ठीक। फिलहाल इंडिया में तीन तरह के इंडेक्स ट्रेडेबल है, ठीक है, तीन इंडेक्स ट्रेडेबल है, वो है आपके निफ्टी फिफ्टी, बैंक निफ्टी और फिन निफ्टी, ठीक है। निफ्टी फिफ्टी, बैंक निफ्टी और आपकी फाइनेंस निफ्टी फाइनेंस, ठीक है। क्या आपको पता है कि पहले निफ्टी आईटी भी ट्रेड किया जाता था कुछ दिन पहले, कुछ दिन पहले तक, मतलब आई साल भर पहले तक निफ्टी आईटी भी ट्रेड की जाती थी, पर इसमें इसकी ट्रेडिंग जो है आज के डेट पे बंद कर दी जा चुकी है। क्या आप लोगों को ये चीज़ का आइडिया है पहले से? हैंड रेस कर दीजिए बस अगर आइडिया हो तो।
नहीं नहीं हेलो
जी बोलिए, आपकी आवाज़ अब आ रही है।
हाँ जी हाँ जी मेरा माइक म्यूट था पहले।
ठीक है, कोई बात नहीं। चलिए ठीक है। हाँ, तो हम क्या डिस्कस कर रहे थे, आपको क्या पता है कि पहले हमारी निफ्टी आईटी में भी ट्रेड की जाती थी, मतलब निफ्टी आईटी के भी ऑप्शंस होते थे, निफ्टी आईटी के भी फ्यूचर्स होते थे। क्या आप लोगों को ये चीज़ का आइडिया है? नहीं आइडिया है तो चलिए मैं बता देता हूँ। जैसे आज हम बैंक निफ्टी में ट्रेडिंग करते हैं ना, जैसे आज हम निफ्टी फिफ्टी में ट्रेडिंग करते हैं ना, मतलब फ्यूचर्स और ऑप्शंस बाई करते हैं निफ्टी फिफ्टी के, बैंक निफ्टी के, उसी तरह कुछ दिन पहले निफ्टी आईटी भी हुआ करती थी एक इंडेक्स, ठीक है। निफ्टी आईटी में हमारे देश के सबसे बड़े आईटी स्टॉक्स हैं जैसे कि T C S, Wipro, Infosys, माइंड ट्री, टेक महिंद्रा, ये सब स्टॉक्स मिला के निफ्टी आईटी में आते थे, ठीक है। चलिए, क्या आपको पता है इसमें से निफ्टी आईटी की ट्रेडिंग बंद होने के पीछे का रीज़न क्या था? निफ्टी आईटी बंद क्यों हो गई ट्रेड करने के लिए? चलिए नहीं पता है तो मैं बताता हूँ। हाँ देखिए, स्टॉक्स जो होते हैं ना हमारे, ठीक है, मतलब हमारे जो आ, ये इंडिसीज होते हैं, इसमें सबसे ज़्यादा ट्रेडिंग कौन करता है, सबसे ज़्यादा बड़ा पैसा कौन लगाता है? क्या मुझे कोई बता सकता है कि इंडिसीज में सबसे ज़्यादा बड़ा पैसा किसका लगा रहता है? चलिए मैं आ, आ, मैं आपको कुछ हिंट,
Hedge funds, institutional, DIFI.
ठीक है, D I I F I का लगा रहता है, लेकिन D I I F I सबसे ज़्यादा पैसा किस इंस्ट्रूमेंट में ट्रेड करती है? मतलब futures, options, option buying, option selling, future short, stock, cash में किसमें सबसे ज़्यादा इन सब का पैसा लगा रहता है?
इंडिसेस में ऑप्शन सेलिंग में।
इंडिसीज में ऑप्शन सेलिंग में। चलिए बहुत अच्छी बात है, ठीक है। आपने कहा कि इंडिसीज में ऑप्शन सेलिंग में सबसे ज़्यादा पैसा लगा रहता है, ठीक है। अब अगर आप लोग को थोड़ा बेसिक भी आइडिया होगा तो आपको पता होगा कि ऑप्शन सेलर सबसे ज़्यादा डरता है बड़े गैप अप और गैप डाउन से, ठीक है। ये आपको पता होगा बड़े गैप अप और गैप डाउन से ऑप्शन सेलर सबसे ज़्यादा डरता है, ऑप्शन बायर्स को सबसे ज़्यादा खुशी। जिन लोगों को नहीं समझ में आ रहा होगा आप टेंशन मत लीजिए, मैं ये सारे टर्म्स आगे अगली क्लासेस में एक्सप्लेन करता ही चलूँगा, ठीक है। अगर अभी कुछ नहीं समझ में आ रहा है बस अपना एक डाउट छोटा सा रख लीजिए, ठीक है, फ्यूचर में आपके वो डाउट अपने आप क्लियर हो जाएंगे, ठीक। हाँ, तो ऑप्शन सेलिंग में सब मतलब हमारी जो इंडिसीज की ट्रेडिंग होती है इसमें एफ आई आई और डी आई आई सबसे ज़्यादा ट्रेड करते हैं और सबसे ज़्यादा ये ट्रेड करते हैं ऑप्शन सेलिंग के पर्पज़ से, ठीक है। और ऑप्शन सेलर जो है वो सबसे ज़्यादा डरता है बड़े बड़े गैप अप्स और गैप डाउन से, ठीक। यहाँ तक आप लोगों को क्लियर है, आप लोगों ने खुद मुझे कहा, मैंने कुछ बताया नहीं, ठीक है। चलिए मैं अब आपको एक छोटा सा फैक्ट बताता हूँ कि हमारे देश में दो ऐसे सेक्टर्स हैं, ठीक है, जो अमेरिकन मार्केट से बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस होते हैं, ठीक। क्या मुझे कोई वो दो सेक्टर्स के नाम बताएगा? कोई ऐसे दो सेक्टर्स जो अमेरिकन मार्केट से बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस होते हैं, मतलब डाउ जोन्स जैसे जैसे चेंज होता है वैसे वैसे हमारे दो सेक्टर्स बहुत ज़्यादा चेंज होते हैं। क्या किसी को इस चीज़ का आइडिया है? चलिए नहीं आइडिया, मैं बताता हूँ।
Sir banking.
नहीं नहीं, बैंकिंग बिल्कुल नहीं, ठीक।
IT sector.
IT sector exactly, किसने जेड जेड, ठीक है। हमारी जो आईटी सेक्टर है, ठीक है, और हमारी जो फार्मा सेक्टर है, ये सब सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस होती है अमेरिकन मार्केट से, ठीक। फार्मा सेक्टर इसलिए क्योंकि हमारे जो है, हमारे देश की जितनी भी बड़ी फार्मा कंपनीज हैं, इनके बहुत सारे प्लांट्स अमेरिका में लगे हुए हैं, ठीक है, इस वजह से ये बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस होते हैं अमेरिकन मार्केट से, ठीक। और जो हमारा आईटी सेक्टर है, आईटी सेक्टर का पूरा पूरा जो अपना मतलब कंज्यूमर बेस है ना, वो अमेरिका की ही कंपनीज है, जैसे माइक्रोसॉफ्ट, माइक्रोसॉफ्ट हो गया, एप्पल हो गया, फिर आपकी ये दुनिया भर के आईबीएम वगैरह हो गए, ठीक है, एक्सेंचर हो गया, ये सब जो है हमारे इंडिया की आईटी कंपनीज पर डिपेंडेंट रहती है, ठीक। तो इसी वजह से जब अमेरिका का स्टॉक मार्केट क्रैश होता है तो हमारी सबसे ज़्यादा जो फ़र्क पड़ता है वो हमारी आईटी कंपनीज को पड़ता है, ठीक।
और एक और एग्जाम्पल देता हूँ, हमारी आईटी कंपनीज को ना सबसे ज़्यादा फ़र्क पड़ता है रुपीस के डिप्रिशिएट या अप्रिशिएट होने से, ठीक है। हमारा जो इंडियन रुपी है वो डॉलर के कंपैरिजन में किस तरह परफॉर्म कर रहा है उससे भी बहुत ज़्यादा आईटी कंपनीज को फ़र्क पड़ता है। क्यों फ़र्क पड़ता है? क्योंकि देखिए आईटी कंपनीज को मैंने अभी आपको बताया कि आईटी कंपनीज का major source of revenue, major consumer base क्या है, अमेरिकन की आईटी अमेरिका की आईटी कंपनीज, जैसे कि आपका माइक्रोसॉफ्ट, आईबीएम, ये सब ये सब जब हमारे आईटी कंपनीज को पेमेंट करती है तो ये डॉलर्स में करती है, ठीक है। डॉलर्स में ये पेमेंट करती है और हमारे आईटी कंपनीज इंडिया में खर्च कैसे करते हैं, रुपीज़ में, राइट। रुपीज़ में ही अपनी सैलरी देते हैं, रुपीज़ में अपने टीसीएस के एम्प्लॉयज़ वगैरह को पेमेंट वगैरह करते हैं, राइट। तो जब डॉलर्स की वैल्यू बढ़ती है, मतलब जब रुपीज़ रुपी अपना डिप्रिशिएट होता है, जैसे एक डॉलर की वैल्यू अगर आज 82 रुपीज़ है, ठीक है, तो अगर किसी अमेरिका की कंपनी ने इंडिया की कंपनी को दस हज़ार डॉलर दिए, ठीक है, तो क्या आपको नहीं लग रहा है ये 82 के हिसाब से इंडिया को मिलेगा? लेकिन अगर यही जो है 82 के बजाय हमारा डॉलर जो है नीचे जाता है, से फॉर एग्जांपल हमारा डॉलर जो है इस टाइम 75 चल रहा है, तो क्या आपको नहीं लगता है ये देंगे दस हज़ार डॉलर ही, लेकिन इंडिया में इसका फ़र्क कम पड़ेगा, ठीक है। तो इसी वजह से ये दो रीज़न है कि हमारी आईटी कंपनीज इन दो फैक्टर से बहुत ज़्यादा मैनिपुलेट होती है, बहुत ज़्यादा चेंज होती है, ठीक है। अब इसका ट्रेडिंग से क्या रिलेशन है? देखिए मैंने आपको अभी बताया कि option sellers gap up gap down से बहुत ज़्यादा डरते हैं, ठीक है। अब अमेरिका में कुछ भी होता है ना तो हमारी आईटी कंपनीज बहुत ज़्यादा गैप अप और गैप डाउन करने लगती है, ठीक। निफ्टी ओवरऑल क्यों नहीं गैप अप गैप डाउन करता है? क्योंकि निफ्टी का निफ्टी में आईटी कंपनीज का वेटेज ऑलमोस्ट 34% है, ठीक है, 34 या 28% है, मैं आपको अभी एग्जैक्ट ग्राफ दिखा दूंगा, ठीक है। तो इसीलिए ओवरऑल निफ्टी पे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन जब हम अकेले आईटी इंडेक्स को ट्रेड करते हैं तब हमारा बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है। तब जो है हमारा गैप अप और गैप डाउन होने की वजह से आईटी कंपनीज में बहुत ज़्यादा दिक्कत होने लगती थी, ठीक। तो जो ऑप्शन सेलर्स होते थे उन्हें बहुत ज़्यादा लॉसेस फेस करने पड़ते थे टाइम टू टाइम, इसीलिए इस इस पर्टिकुलर इंडेक्स में आपका जो है वॉल्यूम बिल्कुल कम हो गया, क्योंकि सेलर था ही नहीं, सेलर था ही नहीं तो कोई बायर चाह के भी बाय नहीं कर सकता है, ठीक है। सेलर्स खत्म होते चले गए और एक टाइम पे वॉल्यूम इतना कम हो गया कि इसको रखने का कोई मतलब नहीं रहा, ठीक है। फिर उसके बाद से इसी वजह से हमारा आईटी सेक्टर जो है ट्रेड करने के लिए निफ्टी आईटी बंद हो गया, ठीक। यहाँ तक चीज़ें आप लोगों को क्लियर है? <coughs> चलिए अब ज़रा एक छोटी सी छोटा सा मतलब जो लोग एकदम ब्रांड न्यू है उनके लिए कुछ चीज़ें क्लियर कर देता हूँ। ये सेशन रिकॉर्डेड रहेगा, ठीक है, और कुछ रिकॉर्डिंग मैं एक मॉड्यूल बनाऊंगा पूरा रिकॉर्डेड सेशंस का, ठीक है, उसमें अपलोड हो जाएगा, ठीक है। हाँ, तो आ, कुछ BASICS और क्लियर कर लेते हैं, ठीक है, कि हमें इंडिया में ट्रेड करने के लिए आपको भी पता होगा दो अकाउंट्स चाहिए, एक हमारा डीमैट अकाउंट होना चाहिए, ठीक है, एक हमारा ट्रेडिंग अकाउंट होना चाहिए। क्या यहाँ पे सारे लोगों को डीमैट अकाउंट और ट्रेडिंग अकाउंट के बीच में डिफरेंस पता है? चलिए मैं बता देता हूँ, ठीक है। डीमैट अकाउंट एक ऐसा अकाउंट होता है जो हमारे शेयर्स को जो हमारे शेयर्स को इलेक्ट्रॉनिकली होल्ड करता है अपने पास, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिकली सर्टिफिकेट वाइज अपने पास होल्ड करता है, इसी को डीमैट अकाउंट कहते हैं। जैसे आप लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने डिजी लॉकर देखा होगा ना, डिजी लॉकर पे आपके आधार कार्ड, पैन कार्ड वगैरह सब स्टोर रहते हैं, ठीक उसी तरह हमारा डीमैट अकाउंट होता है, ठीक है। डीमैट अकाउंट पे हमारे शेयर्स के सर्टिफिकेट ऑनलाइन स्टोर रहते हैं। क्या ये चीज़ क्लियर है आप लोगों को?
इसको डीमैट अकाउंट कहते हैं, ठीक। इंडिया में दो डीमैट अकाउंट होल्डर्स हैं, ठीक है। एक सीडीएसएल है, सेंट्रल डिपॉजिटरी सोसाइटी लिमिटेड, ऐसे ही कुछ करके है, और एक एनएसडीएल है, ठीक है, नेशनल सिक्योरिटीज डिपॉजिटरी लिमिटेड। आप जब भी अपना ब्रोकर अकाउंट खोलते होंगे, जब भी अपना अपस्टॉक्स पे या ज़ेरोधा पे कोई भी अकाउंट खोलते होंगे, ठीक है, तो आपको दो ऑप्शंस मिलते हुए कि आपको एनएसडीएल में अकाउंट खोलना है या सीडीएसएल में खोलना है, ठीक है। सीडीएसएल और एनएसडीएल क्या करते हैं, आपके शेयर्स को इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में स्टोर करते हैं। पहले क्या होता था, जब हम पहले के टाइम पे शेयर्स वगैरह बाई करते थे, ठीक है, तब वो एक लाइक चिट्ठी के फॉर्म में, एक पोस्ट के फॉर्म में हम हमें शेयर का फिजिकल सर्टिफिकेट मिलता था। आज के डेट में ये सारी चीज़ें ऑनलाइन हो गई है, ठीक। पहली चीज़ ये। दूसरी चीज़, आपको एक ब्रोकर अकाउंट चाहिए, आप लोगों को सबको पता होगा, ज़ेरोधा, एंजल ब्रोकिंग, अपस्टॉक्स, फायर्स, ये सब आपके ब्रोकर अकाउंट है, ठीक है। ये आपके सॉरी ये आपको ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करते हैं, ये आपको सॉफ्टवेयर एक्सेट्रा प्रोवाइड करते हैं। यहाँ तक बेसिक सारी चीज़ें आई गेस आप लोगों को क्लियर होंगी पहले से, ठीक है। अब आप लोग में से ट्रेडिंग व्यू सॉफ्टवेयर कितने लोग यूज़ करते हैं, क्या कोई मुझे बताएगा ट्रेडिंग व्यू कितने लोग यूज़ करते हैं? आप लोग यूज़ करते हैं, चलिए ठीक है। आप लोग में से फायर्स कितने लोग यूज़ करते हैं, क्या कोई मुझे बताएगा? फायर्स, फायर्स करके एक ब्रोकर है। चलिए फायर,
पहले यूज़ करता था वो लैग होता है बहुत ज़्यादा।
हाँ मतलब आई डोंट थिंक सो कि अभी वो लैग होता है। खैर ठीक है, आपको लगता होगा तो कोई बात नहीं।
नहीं मतलब फर्स्ट टेन मिनट्स उसकी जो कैंडल होती है ना मतलब वो कंपेयर करके देखना या तो वो ऊपर ज़्यादा होंगी या फिर नीचे ज़्यादा होंगी।
हाँ ऊपर ज़्यादा होंगे। चलिए मैं तो फ़िलहाल आई गेस दो तीन सालों से वही यूज़ कर रहा हूँ, मुझे ऐसा नहीं कभी फील हुआ, लेकिन मे भी हो सकता है, ठीक है, आपको ऐसा लगता हो, लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए क्योंकि फायर्स का जो चार्ट रहता है वो ट्रेडिंग व्यू का ही चार्ट रहता है, वो कहीं और से तो लेके नहीं आता है। खैर मे भी हो सकता है आपको, मे बी आपके सिस्टम पे आपको ऐसा लगा हो, कोई बात नहीं, ठीक है। तो जो लोग यहाँ नहीं जानते हैं, आप अगर फायर्स में अपना डीमैट अकाउंट खोलते हैं, ठीक है, तो आपको जो है फ्री ऑफ कॉस्ट में एक ट्रेडिंग व्यू का सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा, ठीक है। आप उसी एक पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म पे एक साथ दो चार्ट्स, तीन चार्ट्स, चार चार्ट्स लगा सकते हैं। आपको ट्रेडिंग व्यू के प्रीमियम के लिए, जो कि ऑलमोस्ट आई गेस इस टाइम आठ हज़ार या दस हज़ार रुपये का सब्सक्रिप्शन रहता है, आपको वो नहीं पे करना पड़ेगा, आप फ्री ऑफ कॉस्ट वो चीज़ का फ़ायदा उठा सकते हैं, ठीक है। तो जिन्हें ऐसा लगता है कि उन्हें ट्रेडिंग व्यू यूज़ करना है बट बहुत एक्सपेंसिव है, तो वो फायर्स जैसा, मतलब एक फायर्स यूज़ कर सकते हैं। आपको यही सारी फीचर्स फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। जैसे देखिए फायर्स ट्रेडिंग व्यू का प्रो प्लस का कॉस्ट जो है आपका two thousand four hundred ninety five है, ये पर मंथ है। ये चीज़ आपको फायर्स में पाँच सौ रुपये साल भर का देने पे मिल जाएगी, ठीक। बस एक छोटी सी, छोटा सा टिप था, ठीक है, छोटी सी हिंट थी, आ, आप लोग में से जिन लोग यूज़ करना चाहते हैं कर सकते हैं। खैर अब देखिए, हमेशा ना हमें आ, ये चीज़ नहीं पता रहती है, क्या आपने कभी पास्ट में ये चीज़ें अलर्ट्स भी सर, हाँ आप उसमें अलर्ट्स वगैरह भी लगा सकते हैं, ठीक है। देखिए अब ज़रा छोटी सी बात करते हैं, हमने अभी बात की निफ्टी फिफ्टी की, बैंक निफ्टी की और तरह तरह के इंडेक्स की, ठीक है। मैं मेजर फोकस अपना रखूंगा निफ्टी फिफ्टी पे, बैंक निफ्टी पे और फिर निफ्टी पे, ठीक है। बाकी जितने सारे इंडेक्स हैं आप लोग जाके सर्च कर सकते हैं, किस वेबसाइट से सर्च करना है मैं अभी बताता हूँ, ठीक है। बाकी ये सब सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। अच्छा, क्या यहाँ पे सारे लोगों को ये चीज़ पता है कि निफ्टी फिफ्टी में या बैंक निफ्टी में किसी एक पर्टिकुलर स्टॉक का कितना वेटेज है और किसी एक स्टॉक के एक पॉइंट मूव करने पे वो पर्टिकुलर इंडेक्स कितना पॉइंट मूव करता है, क्या ये चीज़ आप लोगों को पता है?
देखिए, नहीं पता है कोई बात नहीं, ट्रेडिंग करने में आपको दिक्कत नहीं होगी, लेकिन एक जनरल आइडिया हमें होना चाहिए कि हाँ ये स्टॉक मतलब ये कैसे कितना मूव करता है, तो इसका बैंक निफ्टी पे कितना फ़र्क पड़ता है, निफ्टी पे कितना फ़र्क पड़ता है। क्या आप लोगों को ये चीज़ का आइडिया है पहले से?
जनरल आइडिया है, जैसे H D F C, I C I C वो बैंक बैंक निफ्टी का ऐसा डाल दें।
चलिए। हाँ हाँ,
हाँ, और निफ्टी में रिलायंस और एच डी एफ सी।
निफ्टी में रिलायंस और एच डी एफ सी, चलिए ठीक है। तो ये बताइए कि क्या आप लोगों को ये चीज़ पता है कि इन सब के दस पॉइंट मूव करने पे हमारी बैंक निफ्टी कितना पॉइंट मूव करेगी? कभी ये देख, कभी ये चीज़ देखी है?
नहीं, इसका तो आइडिया नहीं।
चलिए ठीक है, कोई बात नहीं, अभी आपको मैं देता हूँ। हाँ, एक वेबसाइट है, ठीक है, I don't know इसके बारे में क्यों बताया नहीं जाता है, क्यों डिस्कस नहीं किया जाता है, बट एक बहुत अच्छी वेबसाइट है निफ्टी इंडिसीज डॉट कॉम, ठीक। ये हमारी एन एस ई की ऑफिशियल एक वेबसाइट है, ठीक है, निफ्टी इंडिसीज डॉट कॉम। अभी मैं इस वेबसाइट के कुछ खास बात, खास चीज़ें आप लोगों को दिखाता हूँ, समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। पहले हम आते हैं निफ्टी इंडिसीज पे। ये वेबसाइट का एक नेचर है, ओवरऑल ये थोड़ा सा स्लो रहता है, आपका इंटरनेट भले जितना फास्ट हो ये हल्की सी स्लो चलती है, तो कभी घबराइएगा मत उसको लेकर, ठीक है। इसमें मैं आपको कुछ बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें दिखाना चाहता हूँ। पहले हम आते हैं इंडिसीज पे, ठीक है। कोई भी एक मेजर इंडेक्स सेलेक्ट करते हैं, से फॉर एग्जाम्पल निफ्टी फिफ्टी हम सेलेक्ट करके देखते हैं, ठीक। कैसे क्या क्या यूज़ कर रहे हैं मैं आपको अभी बताता हूँ, कैसे कुछ चीज़ें आप बहुत ज़्यादा सिंप्लीफाई कर सकते हैं मैं आपको अभी बताता हूँ। फिलहाल कुछ मेजर चीज़ें डिस्कस करते हैं, ठीक है। मैंने खोल लिया निफ्टी फिफ्टी। अब निफ्टी फिफ्टी में थोड़ा नीचे आके देखते हैं, ये देखिए कितना प्रॉपरली आपका ग्राफ वाइज सारी चीज़ें दी हुई है कि आपका कौन सा सेक्टर कितना परसेंट वेटेज रखता है हमारी निफ्टी फिफ्टी में, कौन से स्टॉक्स कितना परसेंट वेटेज रखते हैं हमारी निफ्टी फिफ्टी में, ताकि आपको दुनिया भर के वेबसाइट्स पर जाने की ज़रूरत नहीं है। ये एक छोटी सी सिंपल सी वेबसाइट बहुत ज़्यादा आपको हेल्प कर सकती है, ठीक। अब ज़रा जैसे फॉर एग्जांपल ये निफ्टी फिफ्टी का आपका डिस्ट्रीब्यूशन है, ठीक है। थर्टी सेवन परसेंट हमारे फाइनेंशियल स्टॉक्स वेटेज रखते हैं, ठीक है। इसीलिए कहा जाता है कि जब, अच्छा, इससे एक रिलेटेड मैं छोटी सी चीज़ बताना चाहूँगा, ठीक है, कि हमारे जो फाइनेंशियल स्टॉक्स होते हैं, ठीक है, हमारे जो फाइनेंस के स्टॉक्स होते हैं, ठीक, जैसे हमारी बैंक निफ्टी होती है, ऐसा कहा जाता है कि जब बैंक निफ्टी ऊपर जा रही है तो हमारी निफ्टी फिफ्टी को भी ऊपर जाना चाहिए। रीज़न ये है कि बैंक निफ्टी का, सॉरी, निफ्टी में थर्टी सेवन परसेंट वेटेज हमारी बैंक निफ्टी का है, ठीक है, हमारे बैंक्स का है, ठीक। इसीलिए बैंक्स जब ऊपर जाए और निफ्टी भी साथ में ऊपर जाए तो ये ट्रेड की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा रहती है, ये ट्रेड के काम करने का तरीका ज़्यादा अच्छा काम करता है, ठीक है। इसी से रिलेटेड एक छोटी सी थ्योरी है जिसको कहा जाता है डाउ थ्योरी, ठीक है। डाउ थ्योरी में वैसे तो कई सारे पॉइंट्स हैं, कई सारे छोटे-छोटे पॉइंट्स दिए हुए हैं, लेकिन एक इसका मेजर पॉइंट, एक इसका मेजर कहना ये है कि अगर कोई एक मेजर इंडेक्स, यानी कि जैसे हमारी निफ्टी फिफ्टी एक इंडेक्स है, ठीक है, कोई एक मेजर इंडेक्स किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में जा रहा है तो दूसरे मेजर इंडेक्स को भी उसी के डायरेक्शन में जाना चाहिए, ठीक है। तो ये मूव को ज़्यादा ट्रू माना जाता है, इस मूव को ज़्यादा सच माना जाता है। आप चाहें तो डाउ थ्योरी में ये थ्योरी जाके पढ़ सकते हैं, ठीक है। बाकी भी डाउ थ्योरी में बहुत सारे थ्योरीज होते हैं, लेकिन एक छोटी सी थ्योरी है, उसके पीछे का लॉजिक मैंने आपको छोटा सा समझा दिया, ठीक है। तो इसीलिए कहा यह भी जाता है कि जब निफ्टी हमारी ऊपर जा रही हो, बैंक निफ्टी नीचे जा रही हो, तो इस टाइम ट्रेड करना थोड़ा सा अवॉइड कीजिए, ठीक है, क्योंकि कभी कभी दिक्कत हो सकती है, ठीक है। ये ऊपर जाए, पता चला बैंक निफ्टी को खींचने लगे, ठीक है, आप इसमें शॉर्ट है, अपने आप निफ्टी ऊपर जा रहा है, लेकिन आप इसको ऊपर, आपको जो सेलिंग की स्ट्रेंथ मिलनी चाहिए बैंक निफ्टी में वो निफ्टी के ऊपर जाने पे नहीं मिलेगी, ठीक है। इसीलिए कहा जाता है जब दोनों इंडेक्स सेम डायरेक्शन में जा रहे हो तो ट्रेडिंग ज़्यादा अच्छी होती है, ट्रेडिंग ज़्यादा आसान हो जाती है, ठीक। चलिए <coughs> सॉरी मेरी तबीयत थोड़ी सी ख़राब है बस। हाँ, सेक्टरल डिस्ट्रीब्यूशन, ठीक है। अब जैसे कि आपको दिख रहा होगा साफ साफ प्रॉपरली ग्राफ में सारी चीज़ें दी हुई है कि आईटी का कितना weightage, oil, consumer, fast music, minerals वगैरह, ठीक है। किसी पे भी आप अगर डबल क्लिक करते हैं तो आपका ये चार्ट जो है एक्सपैंड हो जाता है, ठीक है। और इसमें जो है आपको जो भी आपके मेजर चीज़ें, मतलब जो भी आपके मेजर चीज़ें दिखनी चाहिए आपको पर स्टॉक वाइज कितना वेटेज है, ठीक है, वो भी आपको पर स्टॉक का वेटेज निकल के आ जाएगा, ठीक है। जैसे कि मैंने फाइनेंशियल सर्विसेज पे क्लिक किया, मुझे दिख रहा है एच डी एफ सी का eight point nine six, I C I C I seven point seven six, H D F C का फाइव पॉइंट नाइन फोर, ठीक है। जैसा कि अभी जेड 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 जी ने अभी बताया था, ठीक है, कि आ, हमें H D F C bank और रिलायंस पे ही ध्यान देना है निफ्टी फिफ्टी में। जी नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आई सी आई सी आई बैंक भी बहुत ज़्यादा वेटेज रखता है। यहाँ से आप ग्राफ में देख पा रहे होंगे कि एच डी एफ सी का अगर नौ परसेंट वेटेज है तो आई सी आई सी आई का लगभग आठ परसेंट वेटेज है, ठीक। चलिए फिर आपको देख पा रहे होंगे Axis bank three point seven six, S B I, H D F C life, Bajaj finance, ये सब आप लोग जाके वहाँ पे से चेक कर लीजिएगा। मैं एक एक वेबसाइट नहीं आप लोग को बताऊंगा, ठीक है। ये आप लोग की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इस वेबसाइट को जाके देखना, चेक करना कैसे कैसे चीज़ें काम कर रही है। फिर आते हैं हमारे आईटी सेक्टर में, थोड़ा सा आईटी सेक्टर भी देख लेते हैं क्या आईटी सेक्टर कैसे काम कर रहा है, ठीक है। आ, थोड़ा सा आईटी सेक्टर देखने की कोशिश करते हैं, ठीक है। हाँ, आईटी सेक्टर में जैसे कि हमने कहा Infosys, TCS, Tech Mahindra, HCL Tech. Infosys पे हमें ध्यान रखना है क्योंकि ये हमारा निफ्टी को थोड़ा मूव करा सकता है, ठीक है। लेकिन आईटी सेक्टर की एक खास बात ये होती है कि पूरा आईटी सेक्टर एक ही डायरेक्शन में घूमता रहता है। ऐसा नहीं है कि आईटी सेक्टर में इन्फोसिस ऊपर चल रहा है, टीसीएस नीचे चल रहा है। ये बहुत रेयर केस में होता है, आप लोग जाके खुद ऑब्जर्व कीजिएगा, ठीक है, आ, हो सके तो। लेकिन फिलहाल मेरा मानना ये है कि पूरा आईटी सेक्टर जो है आपका एक ही डायरेक्शन में एक ही तरह से चलता रहता है, ठीक। चलिए अब ज़रा हम कुछ एक छोटी सी और चीज़ लास्ट में बताना चाहूँगा, फिर आपका रिलायंस का वेटेज ग्यारह परसेंट का है, ठीक है। इस वेबसाइट पे जाके आप ये सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं, ठीक है। खैर फिलहाल मेरा आपको इंटेंशन आपको ये दिखाना नहीं था, मेरा इंटेंशन आपको कुछ और दिखाना है। मेरा इंटेंशन आपको ये खुद कैलकुलेट करवाना है कि कैसे आप बैठ के कैलकुलेट कर सकते हैं कि रिलायंस के एक पॉइंट मूव करने पे हमारी इंडेक्स कितनी पॉइंट मूव करेगी। इस ग्राफ से आप ये तो नहीं जान पाएंगे ना कि रिलायंस के एक पॉइंट मूव करने पर हमारे इंडेक्स कितने पॉइंट मूव करेगी, राइट। आपको जानने के लिए कुछ कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। तो लोग बेसिकली क्या करते हैं ना, बहुत ज़्यादा रॉकेट साइंस लगा के बहुत सारी दुनिया भर की कैलकुलेशन हमें करवा देते हैं कि हाँ रिलायंस का वेटेज दस परसेंट है, आज रिलायंस दो परसेंट गया, इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब ये, पता नहीं क्या। आप कोई वीडियो जाके चेक करने की कोशिश कीजिएगा, बहुत ज़्यादा चीज़ों को कॉम्प्लेक्स कर दिया जाता है। इतना कॉम्प्लेक्स करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसी वेबसाइट की एक छोटी सी आपको ट्रिक बताता हूँ, ठीक है। आप इस वेबसाइट पर आइए मार्केट डेटा पे, ठीक है, और यहाँ पे उसके बाद तीसरा जो कॉलम दिख रहा है इंडेक्स मूवर्स, ठीक है, इंडेक्स मूवर्स, इंडेक्स मूवर्स पे आइए, ठीक। अब इंडेक्स मूवर्स पे आपको ये सारा पूरा ग्राफ दिख रहा है। अब ज़रा मैं आपको एक छोटी सी चीज़ दिखाने की कोशिश करूंगा, छोटी सी चीज़ आपको ऑब्जर्व करवाने की कोशिश करूंगा, ठीक है। अगर मैं H D F C bank की बात करता हूँ, जैसे जेड जी का फेवरेट स्टॉक है, H D F C bank पे आते हैं, ठीक। आ, नहीं, H D F C bank बड़ा गड़बड़ हो जाएगा, मैं दूसरा कोई स्टॉक दे, गड़बड़ इसलिए होगा, क्यों गड़बड़ होगा मैं बताता हूँ आगे, ठीक है। कोई एक दूसरा स्टॉक पकड़ते हैं, हाँ, हिंदुस्तान यूनिलीवर का हम स्टॉक पकड़ते हैं, ठीक है। क्या आप लोगों को दिख रहा है हिंदुस्तान, क्या आप लोगों को अपने स्क्रीन पर दिख रहा है कि हिंदुस्तान यूनिलीवर का प्राइस मूवमेंट और इंडेक्स मूवमेंट कितना दिखा रहा है? क्या आप लोगों को दिख रहा है ये चीज़ कि हिंदुस्तान यूनिलीवर के 101 पॉइंट मूव करने पे हमारे इंडेक्स 20 पॉइंट मूव किया है? ठीक है, तो सिंपल, आपको कुछ ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, कुछ ज़्यादा रॉकेट साइंस यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ ज़्यादा इसके लिए लोग चार्ज भी करते हैं, तीन तीन हज़ार रुपये, चार हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये चार्ज करते हैं सिर्फ ये सिखाने के लिए कि बैठ के वो कैलकुलेट करवा देंगे कि ये स्टॉक कितना मूव करेगा तो इंडेक्स कितना मूव करेगा। जबकि किसी जबकि ये दुनिया भर की कैलकुलेशन करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको कोई कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ ये वेबसाइट खोलिए, डेली डेटा अपडेट होता रहता है, हर हफ्ते दो हफ्ते में एक बार चेंज होता रहता है। चेंज क्यों होगा मैं आगे एक्सप्लेन करता हूँ, अभी फिलहाल देखिए, ठीक है। जैसे हमने देखा हिंदुस्तान यूनिलीवर के 109 पॉइंट मूव करने पे हमारी इंडेक्स जो है 20 पॉइंट मूव की है, ठीक है। यानी कि हमारी इंडेक्स जो है 20 पॉइंट मूव की है हिंदुस्तान यूनिलीवर के 100 पॉइंट मूव करने पे। सिंपल, आप 100 को जो है 20 से डिवाइड कर दीजिए, ठीक है, 100 को 20 से डिवाइड कर लीजिए। मतलब अगर हिंदुस्तान यूनिलीवर 5 पॉइंट मूव करता है, हमारी निफ्टी को ये पाँच पॉइंट, सॉरी हमारी निफ्टी एक पॉइंट मूव कर देगी। इससे ज़्यादा आपको रॉकेट साइंस लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक। अब ज़रा रिलायंस का एग्जांपल लेते हैं। मैंने रिलायंस का एग्जांपल पहले क्यों नहीं लिया, अभी बताता हूँ, ठीक है। देखिए रिलायंस जो है 29 पॉइंट मूव करने पे इंडेक्स कितना मूव किया है, 22 पॉइंट, राइट। रिलायंस के 29 पॉइंट मूव करने पे इंडेक्स हमारा 22 पॉइंट मूव किया है, ठीक है। ज़रा छोटी सी कैलकुलेशन आपके सामने करते हैं, 29 divided by 22 equals to 1.3 something, ठीक है। यानी कि रिलायंस के 1.3 पॉइंट मूव करने पे आपकी इंडेक्स जो है एक पॉइंट मूव करती है। अब आप बोलेंगे कि ये सब जान तो लिया, इसको यूज़ कैसे करें रियल लाइफ में, ठीक है। आ, मतलब हाँ ऑब्वियसली सुनने में अच्छा लग रहा है कि रिलायंस के इतने पॉइंट मूव करने पे बैंक निफ्टी इतना मूव कर रही है, बट रियल लाइफ में इसका यूजेज क्या रहेगा, आपको छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ, ठीक है। दो Price action trading जब हम करेंगे तो इससे बहुत ज़्यादा आगे निकल चुके होंगे, लेकिन एक BASICS आप लोगों को पता होनी चाहिए, इसलिए मैं आपको ये सारी चीज़ें सिखा रहा हूँ, ठीक। अब देखिए, से फॉर एग्जांपल कोई एक अच्छा बैंक चूज़ करते हैं, से for example ICICI bank use bank choose करते हैं, ठीक है, आईसीआईसीआई, हाँ आईसीआईसीआई बैंक यूज़ करते हैं, ठीक है। अब अगर आपको प्राइस एक्शन की नॉलेज है, अगर आपको चीज़ें अच्छे से समझ में आती हैं, ठीक है, अगर आपको समझ में आता है तो आपको दिख जाता है कि आ, आपका जो है आईसीआईसीआई बैंक अगर अब यहाँ से मूव करना शुरू करेगा तो इसके लिए अगला रेजिस्टेंस जो है, अगला रेजिस्टेंस इसका कुछ ये लेवल निकल के आ रहा है। मुझे आपको दिखाने की ज़रूरत नहीं है, आपको साफ साफ दिख रहा होगा क्योंकि मार्केट यहाँ से एक मेजर फॉल दिया है, तो अब इस रेंज को अगर क्रॉस करने की कोशिश करता है तो अगला रेजिस्टेंस इसका ये रहेगा। सिंपल, आपको क्या करना है, आपको एक स्केल निकालनी है। स्केल कहाँ गई मेरी, स्केल कहाँ गई मेरी, खैर हाँ ये स्केल, आपको अपनी स्केल निकालनी है, आपको देखना है ये कितना पॉइंट हुआ, 22 पॉइंट का मूवमेंट हुआ, ठीक है। अगर आपको पहले से पता रहेगा कि हमारी बैंक निफ्टी अगर एक पॉइंट मूव करती है, ठीक है, हमारी बैंक निफ्टी अगर एक पॉइंट मूव कर, सॉरी हमारा आईसीआईसीआई अगर एक पॉइंट मूव करता है तो बैंक निफ्टी जो है 10 या 15 पॉइंट मूव करेगी। अभी उसका भी कैलकुलेशन मैं आपको दिखाता हूँ। तो क्या आपको पहले से अगर आप स्विंग ट्रेडिंग कर रहे हैं या इंट्राडे ट्रेडिंग ही कर रहे हैं तो क्या आपको पहले से ये दिमाग में नहीं बैठ जाएगा कि अरे हाँ, अगर एचडीएफसी के पास इतना रूम है मूव करने के लिए, अगर आईसीआईसीआई के पास इतनी जगह है तो हमारी बैंक निफ्टी भी इतना मूवमेंट कर सकती है, हमारी बैंक निफ्टी में भी हम ये टारगेट ले सकते हैं। क्या ये चीज़ ज़्यादा क्लियर नहीं हो जाएगी आप लोगों को? येस और नो कर दीजिएगा प्लीज़ बस।
<coughs> बाकी लोग हैंड रेज कर दीजिए, बस ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। चलिए ठीक है, हाँ तो कहाँ थे हम, तो इसीलिए मैं आपको ये वेबसाइट सिखा रहा हूँ, इसीलिए मैं आपको ये चीज़ सिखा रहा हूँ, ठीक है। अब ज़रा इसी में कैसे चेक करते हैं कि हमारी बैंक निफ्टी के मूव करने पे क्या होता है, ज़रा आते हैं, ठीक है। यहीं से मैं सेलेक्ट करूँगा आपकी बैंक निफ्टी। हम सारी इंडेक्स देख सकते हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट सिर्फ बैंक निफ्टी, फाइनेंशियल और आपका निफ्टी फिफ्टी है, क्योंकि यही सारे इंडेक्स के ऑप्शन, मतलब यही सारे इंडेक्स में आप ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। जैसे मैंने बैंक निफ्टी निकाला, बैंक निफ्टी में बारह स्टॉक्स हैं आपके, ठीक है। ये सब आप लोग को बेसिकली पहले से पता होगा, ठीक है। कोई भी एक अच्छा सा स्टॉक सेलेक्ट करते हैं, जैसे मान लीजिए मैंने H D F C bank select किया, ठीक। यहाँ पे मुझे दिख रहा है H D F C bank के 16 पॉइंट मूव करने पे हमारी इंडेक्स जो है कितनी पॉइंट मूव की, 122 पॉइंट मूव की, ठीक है। आप लोगों को दिख रहा है राइट, H D F C bank के 16 पॉइंट मूव करने पे इंडेक्स 122 पॉइंट मूव की, यानी कि अगर आपका H D F C bank एक पॉइंट मूव करता है तो हमारी इंडेक्स कितना पॉइंट मूव करेगी। लाइए ज़रा कैलकुलेट करते हैं आपके सामने। ये रहा हमारा कैलकुलेटर, किसी के पास कैलकुलेटर पास में तो तुरंत कैलकुलेट कर सकता है, कोई बड़ी बात, कोई मतलब इशू नहीं है। 122 डिवाइडेड बाई 16, यानी कि H D F C bank के एक पॉइंट मूव करने पे आपकी इंडेक्स जो है सात पॉइंट मूव करेगी, ठीक है। ये जानने से आप मार्केट के राजा नहीं बन जाएंगे, लेकिन आपको ये चीज़ पता चलेगी कि हाँ, अगर आपको एक बेसिक थोड़ा सा आइडिया रहेगा कि हाँ अगर H D F C bank में यहाँ पे मेजर रेजिस्टेंस एक मुझे दिख रहा है, ठीक है, और मुझे दिख रहा है H D F C bank इतना ट्रैवल कर सकता है, तो मैं एक बेसिक कैलकुलेशन कर सकता हूँ कि हाँ मेरी बैंक निफ्टी भी इतना ऊपर जा सकती है, ठीक है। मैं ट्रेड को ज़्यादा देर तक होल्ड करके बैठे रह सकता हूँ, मेरी चीज़ें ज़्यादा अच्छे से इंप्रूव हो सकती है, मैं लोगों के ऊपर एक एडवांटेज पा सकता हूँ। क्या ये चीज़ क्लियर है आप लोगों को? चलिए ठीक है, हाँ ये वेबसाइट हो गई। अब ज़रा थोड़ी सी और चीज़ें डिस्कस करते हैं, ठीक है। हाँ लाइए, अब देखिए, अब मैंने आपसे क्या क्या चीज़ क्लियर की, स्टॉक्स क्लियर किया, ठीक है, स्टॉक्स की कुछ BASICS क्लियर की, कैसे आईपीओ आते हैं, कैसे क्या होता है, फिर हमारे निफ्टी फिफ्टी में कितने स्टॉक्स होते हैं, ठीक है, फिर हमारी बैंक निफ्टी में कितने स्टॉक्स होते हैं, ये सारी चीज़ें मैंने आपको दिखाई। निफ्टी फिफ्टी में हर एक स्टॉक के एक पॉइंट मूव करने पे कितना परसेंट मार्केट ऊपर जाएगा, ये कैलकुलेशन आप लोग खुद करके बैठ सकते हैं, कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन हाँ एक आइडिया होना चाहिए। मान लीजिए कोई कहीं पूछ ही दिया कि हाँ बैंक निफ्टी इतना मूव कर रही है, एच डी एफ सी कितना मूव किया, कितना परसेंट, मे बी मतलब पता होनी चाहिए चीज़ें, ठीक है। खैर अब देखिए, अब बात करते हैं, हाँ ये ट्रेडिंग मतलब ये क्लास जो है ख़त्म हो, मतलब आज मैं आपकी पहली क्लास में एक छोटी सी चीज़ आपके साथ आपको बताना चाहता हूँ, ठीक है, एक छोटी सी बात आपके साथ क्लियर करना चाहता हूँ, ठीक है। अगर आप लोग पहले से ट्रेड कर रहे हैं तो आप लोग को ये चीज़ का आइडिया हो चुका होगा, नहीं आइडिया है तो मैं आज क्लियर कर देता हूँ, ठीक है, कि ट्रेडिंग में लाख आप प्राइस एक्शन सीख लीजिए, लाख आप ट्रेडिंग की नॉलेज ले लीजिए, लाख आप दुनिया भर से किसी से भी ट्रेडिंग ले आइए, ठीक है, जब तक आपकी साइकोलॉजी स्ट्रांग नहीं रहेगी, जब तक आपका रिस्क मैनेजमेंट स्ट्रांग नहीं रहेगा, आप Trader नहीं बन पाएंगे, ठीक। मैं आपसे एक बात बोलूँगा, आप ये कोर्स के लिए, आपने ये कोर्स के लिए मुझे पे किया है, राइट, आप भूल जाइए मुझे, ठीक है, आप लोग को नहीं सीखना है मुझसे, ठीक है। बस मैं एक चीज़ कहूँगा आपसे, ये चीज़ अगर आप फॉलो कर लेंगे ना तो आपको ये कोर्स करने की भी कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। लेकिन ये चीज़ फॉलो करने के लिए कितने पापड़ बेलने पड़ते हैं, ये ये चीज़ें मैं आपको आगे बताऊँगा, ठीक है।
आप सिर्फ अगर अपना रिस्क मैनेजमेंट फॉलो कर लेना, सिर्फ अपना आपका रिस्क मैनेजमेंट फॉलो कर ले, ठीक है, तो आपकी साइकोलॉजी की सेवेंटी परसेंट इशू सॉल्व हो जाएगी, ठीक है, और आप Trader बन जाएंगे, ठीक है। आपको कहीं से कुछ सीखने की जरूरत नहीं है, कहीं से कुछ कोर्स करने की जरूरत नहीं है, कहीं से प्राइस एक्शन सीख, हाँ थोड़ी बहुत प्राइस एक्शन आनी चाहिए, लेकिन ये चीज़ मैं आज आपको क्लियर कर लेना चाहता हूँ, ठीक है, कि आप लोग जो भी मैं सारी चीज़ें सिखा रहा हूँ, price action, trading indicators, like मतलब आपका support, resistance, trend line, breakout, breakdown, ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो हमारे कोर्स में, हमारे मॉड्यूल में जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ होने वाली है वो हमारी साइकोलॉजी होने वाली है, वो हमारा रिस्क मैनेजमेंट होने वाला है, वो हमारा मनी मैनेजमेंट रहने वाला है, वो हमारी लाइफ मैनेजमेंट रहने वाला है। क्या ये चीज़ क्लियर है आप लोगों को? चलिए ठीक है, हाँ, तो मैंने सारी चीज़ें, बेसिक सारी चीज़ें क्लियर हो गई। चलिए अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। देखिए Stock market में कोई भी चीज़, मैंने आपसे कहा था ना दो तीन क्लासेस हमारी बेसिक से चलेंगी, उसके बाद से हम थोड़ा एडवांस प्राइस एक्शन पाएंगे। फिलहाल हम बेसिक से कर रहे हैं तो थोड़ा बोर होंगे तो आ, मतलब बोर मत होइएगा, ठीक है। चलिए हाँ, तो अब देखिए Stock market में हमें पैसे कमाने के लिए क्या जानना चाहिए, मतलब पैसे कमाना है अगर अगर कुछ पता होना चाहिए तो क्या पता होना चाहिए? हमें ये पता होना चाहिए कि मार्केट यहाँ से अगर यहाँ तक मूव कर रहा है तो ये मूवमेंट हमें पहले पता चल जाए, या फिर इस मूवमेंट में मैं यहाँ पे कहीं लूँ, यहाँ पे एग्जिट कर दूँ, ठीक है। या फिर मार्केट अगर ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा है, ठीक है, ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा है तो मैं यहाँ पे कहीं एंटर करूँ, यहाँ पे एग्जिट कर जाऊँ। मुझे मार्केट, Stock market में सिर्फ इतनी ही चीज़ करनी है, राइट। तो सबसे बेसिक पार्ट हो जाता है, सबसे बिगिनर का पार्ट हो जाता है कि ये मूवमेंट हमें पता कैसे चलेगा कि मार्केट जो है ये करने वाला है, मार्केट जो है ये मूवमेंट देने वाला है, ठीक है। तो इसके दो तरीके होते हैं। कौन से दो तरीके होते हैं? एक होती है आपकी फंडामेंटल एनालिसिस, ठीक, एक होती है आपकी टेक्निकल एनालिसिस, ठीक है, एक होती है आपकी टेक्निकल एनालिसिस। फंडामेंटल एनालिसिस क्या होती है, क्यों होती है, क्यों नहीं यूज़ करना चाहिए, सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। फिर आपको मैं डिस्कस करूंगा टेक्निकल एनालिसिस। टेक्निकल एनालिसिस में आपकी दो बेसिक चीज़ें होती है, एक होती है इंडिकेटर बेस्ड ट्रेडिंग, ठीक है, एक होती है price action बेस्ड ट्रेडिंग। अच्छा, क्या मुझे आप लोग ये बता सकते हैं कि आप लोग फिलहाल कौन सी ट्रेडिंग यूज़ करते हैं, मतलब price action trading यूज़ करते हैं या इंडिकेटर बेस्ड ट्रेडिंग यूज़ करते हैं?
Price action.
Price action. Keshav ji आप?
Sir price action price action.
Price action based trading आप यूज़ करते हैं, चलिए ठीक है, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। अ, तब तो मुझे इंडिकेटर्स पे ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, लेकिन फिर भी मैं अ, क्योंकि रिकॉर्डेड मॉड्यूल एक रहने वाला है, मैं थोड़ा सा इंडिकेटर्स को डिस्कस कर लूँगा, ठीक है। फिलहाल हम आते हैं अपनी फंडामेंटल एनालिसिस पे, ठीक है। फंडामेंटल एनालिसिस क्या, क्यों, कैसे, किधर और क्यों नहीं यूज़ करना है, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। देखिए फंडामेंटल एनालिसिस की जो बेसिक्स है वो कहती है कि कोई भी स्टॉक जो है उसकी एक फेयर वैल्यू होती है, ठीक है, उसकी एक फेयर वैल्यू होती है, उसका एक मार्केट प्राइस होता है, ठीक है, उसकी एक फेयर वैल्यू होती है। ये मार्केट प्राइस कैसे कैलकुलेट किया जाता है, इसको कैलकुलेट करने का तरीका ये है कि आप स्टॉक्स की एसेट्स, ठीक है, उसका उसका रेवेन्यू, ठीक है, फिर उसका टोटल एक्सपेंडिचर क्या है, ठीक है, उसकी अर्निंग्स क्या है, ये सारी चीज़ों को मिला के दुनिया भर की कैलकुलेशन करके ये सीए लोग बैठ के आपकी एक स्टॉक की फेयर वैल्यू निकालते हैं, ठीक। आपकी फंडामेंटल एनालिसिस में क्या क्या चीज़ें होती हैं, क्या क्या चीज़ें नहीं होती है, बेसिक चीज़ें आपको जो पता होनी चाहिए, जो आप फ्यूचर में जब कभी इन्वेस्टर बनते हैं, कुछ इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो इन सारी चीज़ों पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, ठीक है। सबसे पहले होती है हमारी पीई वैल्यू, ठीक है, प्राइस टू अर्निंग रेशियो। दूसरी होती है हमारी डिविडेंड यील्ड, ठीक है। दूसरा हो, तीसरा होता है price to book ratio, book ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। चौथा होता है अर्निंग्स पर शेयर। ये सारे कुछ इंपॉर्टेंट मैट्रिक्स हैं जो हमारे Stock market में आ, मतलब ये हमारे जो ट्रेडर्स हैं, हमारे जो इन्वेस्टर्स हैं, इन सब चीज़ों पे ध्यान देते हैं, ठीक है। अब फंडामेंटल एनालिसिस शुरू करने से पहले मैं आपको एक सबसे बेसिक फंडामेंटल चीज़ बताना चाहता हूँ, सबसे बेसिक फंडामेंटल्स बताना चाहता हूँ कि Stock market को सबसे ज़्यादा क्या चीज़ पसंद है आपको पता है? Stock market को, हमारे इंडियन Stock market चाहे कहीं के भी Stock market को सबसे ज़्यादा क्या चीज़ें पसंद है आपको पता है? मैं बताता हूँ। Stock market को सबसे ज़्यादा पसंद है स्टेबिलिटी, ठीक है। स्टेबिलिटी, स्टेबिलिटी मतलब क्या? स्टेबल गवर्नमेंट रहे, ठीक है, देश में कोई दंगे फसाद लड़ाई झगड़ा ना हो, ठीक है, जो चीज़ जैसे चल रहा है वैसे चलने दे, ठीक है। अब स्टेबल गवर्नमेंट का नाम लिया तो एक छोटा सा, एक छोटा सा, छोटी सी लॉजिक, एक छोटी सी चीज़ बताता हूँ, ठीक है। जब आपने नोटिस किया होगा कि इलेक्शन का जब टाइम आता है तो हमारे मार्केट्स बहुत ज़्यादा वोलेटाइल रहते हैं, ऊपर नीचे ऊपर नीचे करते रहते हैं। रीज़न पता है इसके पीछे का क्या है? देखिए, अगर मार्केट जो है, मतलब अगर इस टाइम भाजपा की गवर्नमेंट इंडिया में चल रही है, ठीक है, अगर अगले पाँच साल भी भाजपा की गवर्नमेंट चलने वाली है, ठीक, तो ये चीज़ मार्केट को पसंद आएगी। क्या मुझे कोई बता सकता है ये चीज़ मार्केट को पसंद क्यों आएगी कि अगर गवर्नमेंट इस साल भाजपा की है, अगले पाँच साल भी अच्छा मैंने अभी तो बता ही दिया, ठीक है, क्योंकि मार्केट को क्या स्टेबिलिटी पसंद है, ठीक है। स्टेबिलिटी कैसे आएगी? अगर मान लीजिए यहाँ पे भाजपा है, ठीक है, अगले साल भी भाजपा आती है, तो जो नियम कानून है, जो दुनिया भर के कायदे हैं, जो आपके टैक्स लॉज है, जो आपके कंपनी लॉज है, वो सारे सेम रहेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ मार्केट को अच्छी लगती है। लेकिन यही अगर कांग्रेस आ जाए, ठीक है, तो कांग्रेस सबसे पहले क्या करेगी? भाजपा ने जितने अच्छे अच्छे रूल्स लाएंगे उसको खत्म करने की कोशिश करेगी, ठीक है, फिर कोशिश करेगी कुछ नए अपने लॉज बनाने की, कुछ अपनी तरफ से रेवेन्यू जनरेट करेगी। तो ये चीज़ Stock market को पसंद नहीं आती है, ठीक। Stock market को सिर्फ और सिर्फ स्टेबिलिटी पसंद आती है, ठीक है। अब इसको आप रियल लाइफ में यूज़ कैसे कर सकते हैं? यूज़ करना नहीं है, कर कैसे सकते हैं फिर भी मैं बताता हूँ, ठीक है। जैसे हमारे एग्जिट पोल्स होते हैं, एग्जिट पोल्स में अगर ये निकलता है कि सेम कंपनी की गवर्नमेंट, सेम देश की गवर्नमेंट बनने वाली है, तो मार्केट थोड़ा ऊपर जाने की कोशिश करता है, थोड़ा बुलिश सेंटिमेंट रहता है, ठीक। लेकिन एग्जिट पोल में अगर आपको ये पता चलता है कि मार्केट जो है, गवर्नमेंट जो है चेंज होने वाली है, तो मार्केट थोड़ा सा नेगेटिवली रिएक्ट करता है। यही सारी चीज़ें होती हैं हमारी Stock market में, ठीक है। फिर किसी एक पर्टिकुलर स्टेट का इलेक्शन रहता है, ठीक है, स्टेट वाइज भी ये चीज़ें फॉलो होती है। अगर स्टेट में सेम गवर्नमेंट है तो चीज़ें अच्छी है, और हाँ, सेम गवर्नमेंट में कौन कौन सी स्टेट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये याद रखिएगा, ठीक है। स्टेट भी सारे इंपॉर्टेंट नहीं है, स्टेट इंपॉर्टेंट है आपके बड़े बड़े, जो लोग देश की जीडीपी पे अच्छा खासा इफेक्ट डालते हैं, जो लोग कंपनीज को इफेक्ट करते हैं, जैसे कि आपका महाराष्ट्र हो गया, ठीक है, आपका गुजरात हो गया, ठीक, आपका उत्तर प्रदेश हो गया, ठीक है, फिर आपका नॉर्थ साइड में तमिलनाडु हो गया, ठीक है। ये सब देश आपके ज़्यादा इम्पैक्ट करते हैं, इन सब कंट्रीज़ के इलेक्शन आपका ज़्यादा इम्पैक्ट करते हैं, इन सब स्टेट्स के इलेक्शन आपका ज़्यादा इम्पैक्ट करते हैं हमारे Stock market में। बाकी छोटे मोटे पे ध्यान देने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक।
चलिए हाँ तो हम बात कर रहे थे अपने फंडामेंटल एनालिसिस की, ठीक है। फंडामेंटल एनालिसिस में थोड़ा सा आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, ठीक है। सबसे पहले मैंने आपको बताया अर्निंग्स पर शेयर, जिसे हम लोग ईपीएस कहते हैं, ठीक है। फिर हमने बात किया प्राइस टू अर्निंग रेशियो की, ठीक है। सबसे पहले आते हैं अर्निंग्स की, फिर प्राइस टू अर्निंग रेशियो की, ठीक। देखिए आपकी कोई भी कंपनी है, मतलब मुझे ईपीएस ज़्यादा एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है, इसके नाम में ही सारी चीज़ें क्लियर है। अर्निंग्स पर शेयर, किसी कंपनी के अगर दस हज़ार शेयर्स मार्केट में है, ठीक है, अभी मैंने आपको शेयर्स बताया था, इस ये नंबर ऑफ शेयर्स इसकी, इसको इसका फ्लोट कहा जाता है, ठीक है, इसको फ्लोट कहते हैं, ठीक। हाँ, मान लीजिए किसी कंपनी के दस हज़ार शेयर्स हैं, इस कंपनी को प्रॉफिट हुआ है एक लाख करोड़ का, ठीक है, इस कंपनी को प्रॉफिट हुआ है एक लाख का, ठीक, तो इसके अर्निंग्स पर शेयर हो गए दस रुपये, ठीक। और प्राइस टू अर्निंग रेशियो, जिसे हम लोग पीई रेशियो कहा जाता है, ठीक है, ये प्राइस इज टू, मतलब प्राइस इज टू अर्निंग का रेशियो होता है, ठीक है, मतलब पर शेयर प्राइस पे आपकी अर्निंग कितनी है, इसे पीई रेशियो कहा जाता है, ठीक। इन जनरल जो है आपका पीई रेशियो 40 के नीचे अच्छा माना जाता है, ठीक है, लेकिन और 40 के ऊपर का पीई रेशियो फंडामेंटली ख़राब माना जाता है। ये सारी दुनिया भर की फालतू चीज़ें हैं, क्यों फालतू है मैं आपको आगे बताता हूँ, ठीक है। फिलहाल आप लोगों को कुछ बेसिक्स फंडामेंटल्स पता होने चाहिए, इसलिए मैं बता रहा हूँ, ठीक। फिर आपका एक चीज़ आता है डिविडेंड यील्ड, ठीक है। डिविडेंड यील्ड यहाँ बहुत लोगों को पता होगा। डिविडेंड यील्ड मतलब कोई भी पर्टिकुलर शेयर्स अपनी शेयर प्राइस के बदले कितना परसेंट साल में डिविडेंड दे रही है, उसको डिविडेंड यील्ड कहा जाता है। डिविडेंड मतलब जो कंपनीज आपको प्रॉफिट, अपने प्रॉफिट के हिस्से में से कुछ हिस्सा देती है, ठीक है, उसको डिविडेंड कहा जाता है, ठीक। से फॉर एग्जांपल किसी शेयर का प्राइस अगर सौ रुपये है, ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल आपका कैनरा बैंक है, कैनरा बैंक का शेयर प्राइस सौ रुपये है, ठीक है, आपने सौ रुपये इसमें इन्वेस्ट किया, अगर आपको ये कंपनी साल में सात रुपये डिविडेंड दे रही है तो इसका डिविडेंड यील्ड सात परसेंट हो जाएगा, ठीक। ये चीज़ आप लोग को इतनी बेसिक है, पता होनी चाहिए, नहीं पता तो कोई बात नहीं, ठीक है। फिर <coughs> हाँ प्राइस, फिर एक आता है हमारा प्राइस टू बुक रेशियो, ठीक है। बुक, अच्छा पहले इसके पहले मैं बुक प्राइस क्लियर करना चाहता हूँ, ठीक है। Book price is nothing but, book price कैसे मैं आपको समझाऊँ, हाँ देखिए, एक कोई भी कंपनी है, ठीक है, कोई भी कंपनी है जिसका शेयर प्राइस हज़ार रुपये है, ठीक, लेकिन इसके सारे अगर दुनिया भर के एसेट्स मिला दो, दुनिया भर के इसके एसेट्स मिला दो, डेब्ट मिला दो, रेवेन्यू मिला दो, सब मिला के इसकी एक कुछ बुक वैल्यू होगी ना। बुक वैल्यू मतलब इस कंपनी की रियल वैल्यू क्या है, मतलब जैसे मान लीजिए मेरी रिलायंस है, ठीक है, रिलायंस है, इसकी इसकी शेयर प्राइस की वैल्यू है, शेयर वाइज वैल्यू है दस हज़ार करोड़ रुपए, ठीक है, दस हज़ार करोड़ रुपए इसकी शेयर प्राइस वैल्यू है, ठीक। तो और इसकी जो आ, इसके जो एसेट्स है, मतलब इसके पास जितनी रियल वैल्यू है, जो ज़मीनें हो गई, कंपनीज हो गई, मशीनरीज हो गई, सामान हो गया, ठीक है, इसकी वैल्यू है एक हज़ार करोड़ रुपए, ठीक, एक हज़ार करोड़ रुपए इसकी रियल, इसके एसेट्स मिला के, लेकिन दस हज़ार करोड़ इसके मार्केट कैप है, ठीक है। मार्केट कैप और रियल वैल्यू में फ़र्क होता है, ये आप लोगों को अभी मैंने बताया था, ठीक है। तो अगर हज़ार करोड़ इसकी मार्केट वैल्यू है तो इसकी बुक वैल्यू, क्योंकि इसकी आ, इस क्योंकि इसकी एसेट वैल्यू इसके मार्केट वैल्यू से दस गुना कम है, ठीक है, तो यानी कि इसकी बुक वैल्यू जो है इसके पर शेयर से दस गुना कम हो जाएगी। मतलब अगर इसका शेयर हज़ार रुपये का है, ठीक है, तो इसकी बुक वैल्यू के हिसाब से पर शेयर प्राइस आपका बुक प्राइस हो जाएगा सौ रुपये, ठीक। क्या ये चीज़ क्लियर है आप लोगों को? और यही कह, यही इसी को कहा जाता है प्राइस टू बुक रेशियो, मतलब इसके प्राइस के कंपैरिजन में बुक वैल्यू कितनी गड़बड़ है, इसको प्राइस टू बुक रेशियो कहा जाता है, ठीक है। देखिए ये दुनिया भर के फंडामेंटल एनालिसिस आपको जानने की कोई ज़रूरत नहीं है, जानने की ज़रूरत क्यों नहीं है अभी मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। आप लोगों ने रिलायंस का नाम सुना होगा, रिलायंस बहुत अच्छी कंपनी है। रिलायंस का इस टाइम शेयर प्राइस क्या चल रहा है, क्या कोई मुझे बता सकता है? क्या कोई मुझे रिलायंस का शेयर प्राइस बता सकता है? चलिए यहाँ पे दिख रहा है चौबीस सौ तीन रुपये, ठीक है, चौबीस सौ तिरालीस रुपये, ठीक। ज़रा हम थोड़ा सा नीचे नीचे आते हैं, ये देखिए रिलायंस की बुक वैल्यू क्या है, एक हज़ार दो सौ दो रुपये, ठीक। रिलायंस की रियल वैल्यू मतलब मार्केट प्राइस क्या है, चौबीस सौ रुपये, ठीक। अब बुक वैल्यू की सबसे बड़ी खास बात पता है क्या है कि ये बुक वैल्यू भी अलग-अलग अलग-अलग ये अलग-अलग आपके वेबसाइट जो है अलग-अलग पब्लिश करते रहते हैं। मतलब किसी के सीए बैठ के अलग पब्लिश कर रहे हैं, किसी के सीए बैठ के अलग पब्लिश कर रहे हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे ग्रो की वेबसाइट पे मुझे बुक वैल्यू दिख रही है बारह सौ दो रुपये। अगर मैं थोड़ा सा नीचे आने की कोशिश करता हूँ तो मुझे यहाँ पे ये बिजनेस स्टैंडर्ड के हिसाब से बुक वैल्यू दिख रही है सात सौ ग्यारह रुपये, यानी कि basically fundamental analysis is nothing but bullshit, right. ये जो हमें फंडामेंटल एनालिसिस सिखाने बैठे ये चूत, मतलब I am sorry pardon language, but it's basically bullshit. मेरा एक कह रहा है कि fundamental analysis don't work in the short term, fundamental analysis only work in the long term, ठीक है। लॉन्ग टर्म में भी आज की डेट में काम नहीं करता है, पहले काम किया करता था, आज की डेट में काम नहीं करता है, ठीक। तो फंडामेंटल एनालिसिस पता होनी चाहिए जो लोग, लेकिन इसको सिखाने के लिए आपके अभी कोई एक तो सीए है वो फंडामेंटल एनालिसिस का मॉड्यूल एक लेके आई है, ठीक है। वो मॉड्यूल आप वो फोर्टी सिक्स थाउजेंड का फंडामेंटल एनालिसिस का मॉड्यूल है, ठीक है, लेकिन घंटा फर्क नहीं पड़ता है कि इसको जानना है कि नहीं जानना है। क्यों नहीं जानना है, मैंने आपको अभी आपको लाइव एग्जांपल दिखा दिया, ठीक है। तो इन सब फालतू चीज़ मैं नाम पब्लिकली नहीं ले सकता हूँ, ठीक है,
कौन सर कौन लाई है? ले दो सर ले दो, चार ही तो बंदे हैं।
अरे आर से है वो।
नहीं नहीं ठीक है, रहने दीजिए, इस, इसका रिकॉर्डिंग से सुन जाएगा अब शायद कुछ ऐसा ही था, ठीक है।
वो सीए रचना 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 ऐसे वाली?
तो मुझे ये नहीं समझ में आता है कि इसका, इसको ले कौन रहा है, पढ़ कौन रहा है, इसको सीखने के पीछे परेशान कौन है, ठीक है। बट ठीक है, कोई बात नहीं। हाँ तो देखिए I am not here to bitch anyone, I am extremely sorry, but एक ऐसी एक छोटी सी बात थी, ठीक है। फंडामेंटल एनालिसिस डोंट वर्क, क्योंकि आपको साफ साफ रियल लाइफ में दिख रहा है कि रिलायंस इतनी स्टेबल कंपनी है, फिर भी कहीं उसकी फंडामेंटल वैल्यू कुछ और है, कहीं कुछ और है, ठीक। अब बात करते हैं हमारी सबसे बेसिक चीज़, मतलब जो प्राइस एक्शन में हमारी बिगिनर चीज़, तो टेक्निकल, सॉरी क्या हमने बोला, फंडामेंटल एनालिसिस डोंट वर्क।
तो काम करता क्या है? काम आपका करता है टेक्निकल एनालिसिस, ठीक। अब टेक्निकल एनालिसिस की क्लास मैं आपकी अगले सेशन में लूँगा, ठीक है, लेकिन थोड़ा सा मैं बेसिक, थोड़ा सा मैं एंटर कर लेता हूँ, ठीक है। टेक्निकल एनालिसिस में सबसे पहले हम आते हैं अपने BASICS पे। सबसे बेसिक शुरुआत होती है, पहले हमारी शुरुआत होती है एक चार्ट से, ठीक है। जब भी आपने नई नई ट्रेडिंग स्टार्ट की होगी, जब भी आपने कोई अपना ट्रेडिंग व्यू का प्लेटफॉर्म, चाहे आपने ब्रोकर का प्लेटफॉर्म पहली बार खोला हो, तो आपको दुनिया भर की लाइंस दिख रही होंगी, ठीक है, जो कि कोई सेंस आपको उस टाइम नहीं बना रहे होंगे, ठीक है, आपको सिर्फ लाइन्स ही दिख रही होंगी, राइट। उस टाइम आपको लग रहा होगा क्या रॉकेट साइंस है, क्या ये दुनिया भर की चीज़ें हैं, आपने अकेले नहीं है, बहुत लोगों को लगता है, ठीक है। हाँ, लाइन से ये समझ में आता है कि ये ग्राफ है, लेकिन स्टार्टिंग में मुझे तो ये भी नहीं पता था कि लाइन जैसी या चार्ट जैसी कोई चीज़ें भी होती हैं, ठीक। तो टेक्निकल एनालिसिस की हमारी शुरुआत होती है एक पर्टिकुलर चार्ट देखने से, ठीक है। चार्ट हमारे पाँच से छः या छः या आठ तरीके के होते हैं, ठीक है। आपका होता है लाइन चार्ट, ठीक, सबसे बेसिक रहता है आपका लाइन चार्ट, फिर आपका रहता है बार ग्राफ, फिर आपका रहता है कैंडल स्टिक, फिर आपका रहता है हॉलो कैंडल स्टिक, फिर आपका रेनको, हाइकिनाशी, दुनिया भर के, ठीक है। यहाँ पे आप अगर ट्रेडिंग व्यू के प्लेटफॉर्म पे ऊपर जाके चेक करेंगे, ठीक है, कुछ इस तरह से, ठीक है, ट्रेडिंग व्यू के प्लेटफॉर्म पे ऊपर जाके चेक करेंगे तो आपको सारे तरह के चार्ट्स दिख जाएंगे, ठीक है। Bars, candles, hollow, columns, line, area, base line, ठीक है। इसमें से बार्स जो है पहले यूज़ किए, आई गेस 2000 ईयर के पहले बार्स ही यूज़ किए जाते थे, लेकिन आज के डेट में हमारी जापानीज कैंडल स्टिक पैटर्न ज़्यादा, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक। हाँ, तो अब बात करते हैं हमारे कैंडल स्टिक पैटर्न्स की, कैंडल स्टिक चार्ट्स की, ठीक है। कैंडल स्टिक नहीं, कैंडल स्टिक नहीं, काम करते हैं पहले चार्ट से शुरू करते हैं, ठीक है। हाँ ठीक है, तो आ, अब देखिए, हाँ चार्ट्स मैंने डिस्कस कर दिया, आपके लाइन चार्ट्स होते हैं, बार चार्ट्स होते हैं। लाइन, मुझे चार्ट में ज़्यादा घुसने की ज़रूरत नहीं है, आप लोगों को पता होगा ये चार्ट्स कैसे बनते हैं, क्यों बनते हैं, कैसे बनते हैं, ठीक। लेकिन अब आते हैं टेक्निकल एनालिसिस की सबसे बेसिक से कि टेक्निकल एनालिसिस की शुरुआत कहाँ से होती है, क्यों होती है। तो टेक्निकल एनालिसिस की शुरुआत होती है आपकी कैंडल स्टिक चार्ट से, ठीक है। एक कैंडल स्टिक चार्ट से आपकी टेक्निकल एनालिसिस की शुरुआत होती है। अब कैंडल स्टिक चार्ट बनती कैसी है, दिखती कैसी है, I guess यहाँ पे सबको पता होगा, राइट। चलिए मैं बता देता हूँ। हाँ, कैंडल स्टिक चार्ट जो है, ठीक है, कैंडल स्टिक, कोई भी आपका कैंडल स्टिक बनता ऐसे है कि किसी भी एक कैंडल स्टिक का एक ओपनिंग प्राइस रहता है, ठीक है, एक क्लोजिंग प्राइस रहता है, और उस ओपनिंग और क्लोजिंग प्राइस के बीच में मार्केट कितना घूमा है एक वो प्राइस रहता है, ठीक है। एक एग्जांपल देता हूँ। और कैंडल स्टिक चार्ट जो है आपके, आपके पर मिनट, मतलब हर मिनट टू मिनट डिवाइडेड रहते हैं, ठीक है। या तो ये पंद्रह मिनट के ब्रेक्स में हो सकते हैं, या तो ये दस मिनट के ब्रेक्स में हो सकते हैं, पाँच मिनट के हो सकते हैं, एक हफ्ते के हो सकते हैं, डेली के हो सकते हैं, ठीक है। ये आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि आपको अपने प्लेटफॉर्म पे ऊपर दिख रहा होगा, ठीक है, पाँच, पंद्रह, एक, दस डेली, ठीक है, दुनिया भर के होते हैं, ठीक है। एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ कैंडल स्टिक चार्ट बनते कैसे हैं, ठीक है, जरा समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक। मान लीजिए मार्केट इस टाइम, इस टाइम नौ बज के तीस मिनट हो रहे हैं, ठीक है। मैंने आपको बताया कि कैंडल स्टिक चार्ट अलग अलग ब्रेक्स में आते हैं, अलग अलग फ्रेम्स में आते हैं। हम फिलहाल एक काम करते हैं, पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम लेके चलते हैं, ठीक है। नौ बज के तीस मिनट से नौ बज के पैंतालीस मिनट का टाइम डिस्कस करते हैं, ठीक।
नौ बज के तीस मिनट पे आपका मार्केट यहाँ था, नौ बज के तीस मिनट पे आपका मार्केट यहाँ पे था, ठीक। नौ बज के पैंतीस मिनट पे मान लीजिए आपका मार्केट यहाँ आया, ठीक है। नौ बज के चालीस मिनट पे आपका मार्केट कुछ यहाँ गया और नौ बज के पैंतालीस मिनट पे यहाँ पे जाके क्लोज हो गया, ठीक। ये आपका इंटरवल क्या था? ये आपका इंटरवल था पंद्रह मिनट का, ठीक है। इंटरवल क्या था पंद्रह मिनट का, नौ बज के तीस पे यहाँ था, ठीक है, पैंतीस पे यहाँ था, चालीस पे यहाँ था और पैंतालीस पे यहाँ था। ये तो हमें लाइन चार्ट पे दिख रहा है, लेकिन पंद्रह मिनट की कैंडल हमें कैसे दिखेगी? जहाँ मार्केट ओपन हो रहा है, जहाँ ओपन हो रहा है वो एक ओपनिंग प्राइस रहता है, ठीक है। जहाँ मार्केट क्लोज होता है वो एक क्लोजिंग प्राइस रहता है, ठीक। दो, ये दो चीज़ क्लियर हो गई। इस पर्टिकुलर इंटरवल में जो मार्केट हाई बनाता है वो उसकी एक विक रहती है, ठीक है, और जो मार्केट लो बनाता है वो उसकी दूसरी विक रहती है, ठीक। क्या ये चीज़ क्लियर है आप लोगों को? और अगर मार्केट जो है, मार्केट की क्लोजिंग प्राइस, मतलब ये क्लोजिंग प्राइस ओपनिंग प्राइस से ऊपर है तो ये कैंडल का कलर ग्रीन रहता है। अगर क्लोजिंग प्राइस ओपनिंग प्राइस से नीचे है तो ये कैंडल का कलर रेड रहता है। क्या ये मुझे लगता है ये बेसिक आप लोगों को पहले से पता होगी, ठीक है, बहुत आराम से आप सब लोग ये जानते होंगे, लेकिन जिन लोगों को नहीं पता है मैं उनके लिए पढ़ा रहा हूँ, ठीक। चलिए इसके बाद से हाँ, तो अब क्या आप लोग कैंडल स्टिक समझ में आ गया? कैंडल स्टिक, अब क्या मुझे कोई यहाँ पे ये बता सकता है कि सबसे इंपॉर्टेंट कैंडल स्टिक पैटर्न्स हमारे कौन से होते हैं? मतलब कैंडल स्टिक में भी कुछ पैटर्न्स बनते रहते हैं टाइम टू टाइम, जैसे आपका हैमर होता है, डोजी होता है। मैं हर एक कैंडल स्टिक पैटर्न आपको समझाऊंगा, लेकिन जो लोग यहाँ पे ट्रेड करते हैं पहले मुझे कोई बता सकता है कि सबसे इंपॉर्टेंट कैंडल स्टिक पैटर्न क्या होता है, कौन सा होता है?
Pin bar, doji,
pin bar, doji, ठीक है, और
marubozu,
मारूबोजू, ठीक है। और कोई मुझे बताएगा? हाँ, जेड जेड जी, आप अमितेश जी, आप कोई भी बताएगा मुझे?
हैमर
क्या आपकी आवाज़ बहुत बहुत मतलब अजीब सी आ रही है।
हैमर और
inside candle.
इनसाइड कैंडल, ठीक है। नहीं, मैंने सिर्फ सिंगल कैंडल स्टिक पैटर्न्स की बात की है फिलहाल। ये आपके डबल कैंडल स्टिक पैटर्न्स में आते हैं, ठीक है। चलिए, तो आपने मुझसे कहा कि आपके हैमर कैंडल स्टिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं, पिन बार कैंडल स्टिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती है, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। मैं इस क्लास को अब एक काम करता हूँ, मैं यहीं पे क्लोज़ करता हूँ, ठीक है। और तब तक मैं आपको एक छोटा सा आ, आ, एक छोटा सा आपका काम है, मतलब जिन लोग, आप, मुझे नहीं लगता है कि ये होमवर्क आप लोगों को करने की कोई ज़रूरत है, लेकिन फिर भी जो लोग बेसिक से स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है, आप लोग ज़रा वो जो निफ्टी इंडिसीज करके वेबसाइट है वो एक बार जाके देखिएगा, समझिएगा कि क्या क्या उसमें चीज़ें दिखाई जा रही हैं, कैसे कैसे चीज़ें बन रही हैं। चलिए आगे बढ़ाते हैं, थोड़ा सा और, थोड़ा सा और कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। अच्छा आ, अच्छा, आप लोग कैंडल स्टिक समझते हैं, राइट? कैंडल स्टिक कैसे काम करता है, क्यों काम करता है, ये चीज़ समझते हैं, राइट सब लोग यहाँ पे? चलिए समझते हैं। अच्छा, आप लोगों ने ये टू कैंडल स्टिक और थ्री कैंडल स्टिक पैटर्न्स वगैरह देखे हुए हैं ना? मतलब जो से फॉर एग्जांपल आपका मॉर्निंग स्टार होता है, आपका मॉर्निंग स्टार कुछ ऐसे होता है, ठीक है, इवनिंग स्टार होता है, ये सब कैंडल स्टिक पैटर्न्स आपने पास्ट में देख रखे हैं, राइट? ठीक है, चलिए। अच्छा, मैं आपसे अगर कहूँ कि ये जो थ्री कैंडल स्टिक पैटर्न होते हैं या टू कैंडल स्टिक पैटर्न्स होते हैं, ये सिर्फ इंसान को कंफ्यूज करने के लिए बनाए जाते हैं, तो क्या आप मेरी बात पर ट्रस्ट करेंगे? सिर्फ हमें कंफ्यूज करने के लिए बताए जाते हैं। वंशूद जी, क्यों बता सकते हैं आप वंशूद जी?
सर मैं अ, ऐसे तो सर ये बहुत सारे दिख जाते हैं हर टाइम फ्रेम पे, मैं सिर्फ बेसिकली 2 ही यूज़ करता हूँ। <clears throat> ट्रेंड के साथ यूज़ करता हूँ।
हाँ
या तो अ, बुलिश इंगल्फिंग वाला करता हूँ, ये बुलिश इंगल्फिंग वाला ही करता हूँ बस, इनसाइड भी नहीं करता मैं।
हाँ बुलिश इनगल्फिंग बुलिश इनगल्फिंग भी बुलशिट है, मैं बताता हूँ क्यों।
जी।
चलिए क्यों का रीज़न नहीं पता आप लोगों को, ठीक है। चलिए एक छोटी सी चीज़ मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, ठीक है, ज़रा ध्यान से देखिएगा, समझिएगा, कोशिश कीजिएगा देखने की, ठीक है। ये क्या है? ये इसको मॉर्निंग स्टार बताया जाता है, ठीक है। आपके कैंडल स्टिक पैटर्न्स के दुनिया भर के कोर्सेज भी रहते हैं कि हाँ ये कैंडल स्टिक पैटर्न का पूरा कंप्लीट मॉड्यूल ये वो दुनिया भर का, ठीक। मेरे हिसाब से आपको सिर्फ और सिर्फ अगर पूरे दुनिया, पूरे Stock market में अगर आपको किसी कैंडल स्टिक पैटर्न के बारे में जानना है तो वो सिर्फ और सिर्फ एक हैमर कैंडल होती है, ठीक है। आपके हैमर, हैमर जैसा ही पिन बार होता है, ठीक है, तो हैमर और पिन बार को एक ही मान सकते हैं, ठीक। हैमर कैंडल स्टिक देखनी है आपको, पिन बार देखनी है या आपको डोजी कैंडल देखनी है, ठीक है, यही तीन कैंडल देखनी है, ठीक। अब मैं बताता हूँ क्यों ये थ्री कैंडल स्टिक पैटर्न आपके बुलिश एनगल्फिंग और बियरिश एनगल्फिंग क्यों बेकार होते हैं, मैं आपको छोटी सी चीज़ दिखाता हूँ, ठीक। आपने कहा अभी राइट बुलिश एनगल्फिंग, वंश सूद जी, वंश जी आपने अभी कहा ना बुलिश एनगल्फिंग कैंडल आपको पसंद है, क्या ये bullish engulfing pattern is nothing but a hammer candlestick pattern?
यस सर, यस सर कहा सर, यस। हाँ, अगर इसे बड़े टाइम फ्रेम पे देखेंगे तो वो यही दिखाएगा।
बड़े टाइम फ्रेम पे देखा जाए तो ये हैमर कैंडलस्टिक पैटर्न है, राइट।
जी।
क्या ये मॉर्निंग स्टार एक हैमर कैंडलस्टिक पैटर्न नहीं है? मार्केट पिन बार नहीं है। मार्केट यहाँ खुला, ये हाई लगाया, ये क्लोज कर दिया, यहाँ खुला, हाई लगाया और यहीं पे क्लोज कर दिया। क्या ये एक पिन बार नहीं है? जो लोगों को नहीं दिख रहा है मैं उन लोगों को दिखा रहा हूँ, वंश जी को दिख गया, बहुत अच्छी बात है, ठीक है।
है सर।
जो लोगों को नहीं दिख रहा है मैं उनकी बात कर रहा हूँ। जेड जेड जी, क्या आपने कभी कैंडलस्टिक पैटर्न्स को ऐसे देखा है? अमितेश जी, क्या आपने कैंडलस्टिक पैटर्न्स को अभी पहले पास्ट में ऐसा ऑब्जर्व करने की कोशिश की है कि बेसिकली ये three candlestick, two candlestick, bullish engulfing, bearish engulfing, ये दुनिया भर के कैंडलस्टिक पैटर्न कुछ नहीं है बल्कि आपके हैमर कैंडलस्टिक पैटर्न ही है। हैमर और, और पिन बार का एक फॉर्म है, राइट? अगर हाँ तो प्लीज़ हैंड रेज कर दीजिए। चलिए ठीक है, तो आपकी BASICS की पहली क्लास ख़त्म हो गई है, ठीक है। आ, कुछ और BASICS बचे हुए हैं, आई गेस इस क्लास में मुझे ज़्यादा BASICS में घुसना नहीं पड़ेगा, मैं बहुत तेज़ी से बहुत आगे जल्दी एडवांस में पहुंच जाऊंगा, ठीक। तो आज की क्लास यहीं पे क्लोज करते हैं। आप लोगों को कोई डाउट हो तो प्लीज़ पूछ लीजिए। हाँ, कोई I don't think so कि आज की क्लास से रिलेटेड कोई डाउट।
सर अ, लाइव जो Live Trading वाली क्लासेस होंगी वो जो जब ये सब पूरा हो जाएगा उसके बाद होंगी क्या?
हाँ, उसके बाद होंगी। ऑब्वियसली मुझे सारी चीज़ें पहले क्लियर करनी पड़ेगी, राइट। रिस्क मैनेजमेंट, कौन से सेटअप पे ट्रेड लेना है, कब ट्रेड लेना है, कब ट्रेड नहीं लेना है, कौन से ऑप्शंस पे ट्रेड लेने हैं, राइट।
ओके, ये कितने डेज़ का रहेगा हमारा total?
Live trading, I guess live trading कितना दिन, मतलब चार पाँच दिन रहेगा Live Trading, उससे ज़्यादा आई डोंट थिंक सो कि मुझे ज़रूरत है। आप लोगों को मुझे पैसा नहीं कमवाना है, मुझे आपको ये दिखाना है कि लाइव मार्केट में ट्रेड करते कैसे हैं, इमोशंस क्या रहते हैं, साइकोलॉजी क्या रहती है, राइट।
जी, जी।
हाँ
एंड ये सिलेबस को कितना
और BASICS में तो वही चीज़
सिलेबस के क्लासेस आई गेस अभी पंद्रह दिन पंद्रह दिन तो मिनिमम जाएगा।
Okay sir.
हाँ आपके कोई सवाल है जेड आप अपना नाम तो बताइए जेड जेड टाइप करके।
ये मेरा जीमेल अकाउंट है, दूसरा है, मेरा नाम वैभव है।
वैभव जी जी ठीक है।
हाँ जी, हाँ जी।
हाँ और मतलब कोई भी आपको डाउट है प्लीज़ बता दीजिए, ठीक है। इसका रिकॉर्डेड सेशन आपको कल सुबह तक मिल जाएगा।
हाँ।
हाँ अभी मैंने बात की कैंडल स्टिक पैटर्न्स की, ठीक है, कुछ मैंने कैंडल स्टिक पैटर्न भी हम आपको सिखाऊंगा, ठीक है। और आ, क्या बोलते हैं, आज की क्लास का रिकॉर्डिंग प्लस आज की आपकी सबसे इंपॉर्टेंट बुक एक बुक है Japanese candlestick charting techniques, Steve Nison की करके है, मैं आपको एक पीडीएफ उसका प्रोवाइड कर दूंगा आपके ग्रुप में, ठीक है। चलिए, आप लोग में से बुक्स कितने लोग पढ़ते हैं क्या? <coughs> सॉरी मेरी तबीयत थोड़ी सी खराब। हाँ, आप लोग में से बुक्स कितने लोग पढ़ते हैं बता सकते हैं आप लोग? अमितेश जी पढ़ते हैं, जेड जेड वैभव जी पढ़ते हैं, वंश जी पढ़ते हैं, ठीक है। आपकी फेवरेट अब तक की Stock market की बुक कौन सी है?
The Disciplined Trader and Trading in the Zone एंड एक माइंडफुल ट्रेडिंग है वो भी है एक सर।
Trading in the zone, ठीक है। और ट्रेड माइंडफुली, हाँ हाँ जेड जेड जी आपकी?
नहीं, मैंने तो नहीं पढ़ी।
चलिए, आप नहीं पढ़ते हैं तो प्लीज़ पढ़ना शुरू कर दीजिए, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि आ, एक Trader बनने की जर्नी ना सिर्फ आपको फाइनेंशियली इंप्रूव करने का गेम नहीं है, ठीक है, ये आपकी पूरी लाइफ चेंज करने वाला गेम है, ठीक है। और इस लाइफ चेंजिंग प्रोसेस में बुक्स आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली है। जो लोग यहाँ पे थोड़े दिनों से ट्रेड, आपको मेरे ख्याल से छः ही महीने हुए ट्रेड करते हुए, राइट?
नहीं, मेरे को तो हो गया एक साल हो गया।
एक साल हो गए, ठीक है। तो अभी भी लेट नहीं हुआ है, आप एक हैबिट रख लीजिए, क्योंकि जितने बड़े ट्रेडर्स हैं बुक्स ज़रूर पढ़ते हैं, ठीक है। हाँ, मतलब अगर आपको एकदम ही इंटरेस्ट नहीं आता है तो भी कोई बात नहीं, लेकिन बुक्स हमारी साइकोलॉजी को बहुत हद तक बहुत ज़्यादा इंप्रूव करती हैं, बहुत सारी चीज़ें हमारे लिए क्लियर करती हैं, ठीक है। तो बुक्स पढ़ने की एक हैबिट लगा लीजिए। अगर आपको स्टोरी पढ़ना पसंद है, मतलब किसी की स्टोरी पढ़ना पसंद है, बुक्स नहीं पसंद है, तो मैं रिकमेंड करूँगा स्टार्ट कीजिए ट्रेडिंग, स्टार्ट कीजिए reminiscence of a stock operator करके एक बुक है, ठीक है। आपको फ्लिपकार्ट आपको फ्लिपकार्ट पे दो सौ रुपये की मिल जाएगी।
हाँ जी, वो मैंने पढ़ी है सर।
बुक्स, बुक नहीं है वो, किसी एक Trader की स्टोरी ही है, ठीक है। स्टोरी तो पढ़ सकते हैं राइट?
जेसी लिवरमोर की स्टोरी है वो।
हाँ, स्टोरी तो आप पढ़ सकते हैं right? As a start, as a beginning आप स्टोरी से तो स्टार्ट कर सकते हैं राइट?
हाँ, मैं स्टार्ट तो करूँ।
चलिए ठीक है, आप वहाँ से स्टार्ट कीजिएगा, ठीक है। बाकी आज की क्लास आप क्लोज करते हैं। आज की क्लास कैसी लगी आप लोगों को प्लीज़ बता दीजिए, ठीक है। बाकी हम अगली क्लास मोस्ट प्रॉब्ली कल या परसों करेंगे, ठीक है। अल्टरनेट डेज होती है, लेकिन क्योंकि आप लोगों की आप लोगों का कोर्स थोड़ा कवर करना है, दूसरे बैच के साथ पढ़ाना है, तो मैं थोड़ा कोशिश करूँगा कि आप लोग एक दो तीन क्लासेस और ले लूँ कल या परसों में, कल परसों तक ही, मतलब आपकी क्लासेस ऐसी हो जाए कि उन लोग के साथ आप लोग को कवर अप हो जाए, ठीक है। खैर, तो आप लोग को आज की क्लास लगी कैसी? कुछ डाउट है? डाउट तो आई गेस हो चुका है। फिर आज की क्लास क्लोज करते हैं, ठीक है।
जी, थैंक यू सर.
चलिए ठीक है, थैंक यू। चलिए मिलते हैं आपसे अगली क्लास में। जेड जेड वंश जी और अमितेश जी, आप लोग से अगली क्लास में।
Thank you sir.
चलिए thank you, bye bye,
Okay, thank you.
Okay.
have a great day.